जय हिंद एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? इस आईबी एसीआईओ की सीरीज में आपका स्वागत करता हूँ। मैं हूँ आपका होस्ट SAGAR GUPTA। प्लीज एक बार कंफर्म कर दीजिए मेरी वॉइस आप तक पहुँच पा रही है या नहीं। फिर शुरुआत करते हैं हम लोग प्रैक्टिस जीरो फोर। जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में, और किस किस ने यहाँ पे प्रैक्टिस जीरो वन टू थ्री कंप्लीट करके आए हो और कैसा लगा एक बार वो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए। चलिए, तो वॉइस भी क्लियर है तो शुरुआत करते हैं हम लोग और धीरे-धीरे लाइव यहाँ पे एड ऑन हो रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो बेसिकली आपको पता है कि हम लोग यहाँ पे आपके प्रैक्टिस सेट्स यहाँ पे कवर कर रहे हैं आईबी के, और डेफिनेटली आपने काफी ज्यादा इस सीरीज को प्यार दिया है क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट CurrentAffairs यहाँ पे आपको करवाए जा रहे हैं, ठीक है। और इस सीरीज में भी आपको most of the important CurrentAffairs मिलने वाले हैं, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था। और जो लोग ये सोच रहे हैं कि सर आप कैसे कवर कर रहे हो, आपको नहीं पता लगेगा, ये आपके 2023 के most of the important CurrentAffairs cover हो जाएँगे, ठीक है। तो आप उसकी टेंशन मत लो, सिर्फ ये आपको जो मैं सेट्स करवा रहा हूँ सिर्फ उनकी आप प्रैक्टिस करो और जो मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ सिर्फ उनका रिवीजन करो, आपसे क्वेश्चंस बन जाएँगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, which of the following state will host the 69th Filmfare Awards in 2024? काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। उत्तर प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र या फिर कर्नाटका? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूँ जो सिक्सटी नाइन्थ आपका जो फिल्म फेयर अवार्ड्स होने वाला है वो कहाँ पे होने वाला है, ठीक है। तो बेसिकली ये कहाँ पे होने वाला है, ये होने वाला है आपका गुजरात में, ठीक है। जो आपका यूपी कह रहा है वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपका ये होगा आपका कहाँ पे, गुजरात में इसको होस्ट किया जाएगा, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ लें कि जो सिक्सटी एट आपका जो फिल्म फेयर अवार्ड्स था वो कहाँ पे हुआ था, तो वो हुआ था आपके महाराष्ट्र में, ठीक है। महाराष्ट्र में आपको पता है मुंबई में क्या-क्या हुआ था, मुंबई में हुआ था ग्लोबल मैरीटाइम समिट, ठीक है। और उसके साथ साथ आपको पता है वन फोर्टी फर्स्ट मीटिंग की आपकी जो ओलंपिक, अ, ओलंपिक की जो आपकी मीटिंग थी वो भी आपकी मुंबई में की गई थी, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं जो 68 आपका जो महाराष्ट्र में हुआ था, इसमें बेस्ट मूवी कौन सी थी, कौन बताएगा? बेस्ट मूवी जल्दी से बताओ। बेस्ट मूवी थी आपकी गंगूबाई, ठीक है, गंगूबाई काठियावाड़ी। अगर मैं आपसे बात करूं बेस्ट एक्टर कौन था, बेस्ट एक्टर लिख देता हूं मैं, बेस्ट एक्टर था आपका राजकुमार राव साहब, ठीक है। और राजकुमार राव आपको पता है इलेक्शन के वो भी बने नेशनल आइकन, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं बेस्ट एक्ट्रेस कौन थी, ठीक है, तो बेस्ट एक्ट्रेस थी Alia Bhatt for the Gangubai Kathiawadi, ठीक है। तो ये सारे आपको याद रखना पड़ेंगे, आपको बस ये याद रखना है कि जो आपका 68 फिल्म फेयर अवार्ड्स था वो आपका कहाँ पे हुआ था, ये हुआ था आपका महाराष्ट्र में। Best movie Gangubai, best actor Rajkummar Rao और बेस्ट एक्ट्रेस आलिया भट्ट, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं, अगर मैं आपसे बात करूं ऑस्कर के बारे में, आपसे डेफिनेटली अवार्ड का क्वेश्चन पूछा जाएगा और इनमें से ही कुछ ना कुछ पूछा जा सकता है। तो अगर मैं आपसे बात करूं ऑस्कर 2023 की बेस्ट मूवी कौन सी थी, यहां पे मैं मूवी लिख देता हूं, आप कमेंट सेक्शन में बताइए मूवी कौन सी थी, <clears throat> जल्दी बताइए मूवी कौन सी थी। बेस्ट मूवी थी आपकी एवरीथिंग एवरीवेयर ऑल अलोन, ठीक है। <clears throat> ये अवार्ड था, अलोन था, एक बार आप चेक कर लीजिएगा। ये ऑस्कर की आपकी बेस्ट मूवी थी। और अगर मैं आपसे बात करूं बेस्ट एक्ट्रेस कौन थी, तो बेस्ट एक्ट्रेस थी आपकी माइकल यो, ठीक है। और बेस्ट एक्टर अगर आपसे पूछ लें तो ये थे आपके ब्रेंडन फ्रेशे, ठीक है। बट ये तीनों क्वेश्चन आपसे शायद ही पूछे, बट आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इस बार का बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग कौन था, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे ऑस्कर का, ठीक है। बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग कौन सा था, वो था हमारे भारत का, हमारे प्यारे भारत का ट्रिपल आर, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, ट्रिपल आर का कौन सा सॉन्ग, वो था आपका नाटो नाटो, ठीक है। तो प्लीज आप इसको याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे लिंक करके ये पूछा जा सकता है कि बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग आपका ये कौन सा था, ठीक है। तो ये था आपका नाटो नाटो, सबको यहाँ पे ये याद होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं <clears throat> international film festival of India के बारे में, ठीक है, तो ये कहां पे हुआ था, ये हुआ था आपका गोवा में। और आपको पता है इस बार का जो सत्यजीत रे अवार्ड है वो किसको दिया गया, वो दिया गया माइकल डॉगलस को, ठीक है। और इसकी बेस्ट मूवी आपको मुझे बताना है कि इसकी बेस्ट मूवी कौन सी थी international film festival of India की। जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आईएफएफआई की बेस्ट मूवी कौन सी थी। <clears throat> सर सेट फोर की एनोटेशंस के साथ, यार सेट फोर होने तो दो, जब तो भेजूँगा एनोटेशन के साथ। और सेट टू की यार मुझसे थोड़ा सा मिस हो गई है बट मैं आपको आज रात में भेज दूँगा, ठीक है? बाकी सेट वन सेट थ्री के आपके पास PDF है विद एनोटेशन तो आपको मिल जाएगी वो, ठीक है? टेंशन मत लो। चलो सेकंड क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। Recently regional office of the UPU ठीक है? आपका यह है यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन। अभी हाल ही में इसको इनॉग्रेट किया गया है। कौन सी सिटी में इसको इनॉग्रेट किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको इसका बताऊँगा महत्व क्या है, ठीक है? इंदौर, नई दिल्ली, मुंबई या फिर भोपाल। जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगर मैं आपसे बात करूँ पहले यूपीयू के बारे में, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि यूपीयू क्या है। तो अगर मैं बात करूँ, ये है आपका वर्ल्ड वाइड पोस्टल सिस्टम, ठीक है, जिसकी शुरुआत हुई थी आपकी 1874 में और जिसका हेडक्वार्टर स्थित है आपका बर्न स्विट्जरलैंड में, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि यूपीयू का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है, तो ये स्थित है आपका बर्न स्विट्जरलैंड में, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ, ये जो आपकी जो नया ऑफ़िस बनाया है, रीजनल ऑफ़िस, भारत में कहाँ पे बनाया गया, तो ये बनाया गया हमारे नई दिल्ली में, ठीक है। तो प्लीज़ आप पे इस पे स्टार मार्क कर लीजिए, आपको ये पूछा जाएगा कि यूपीयू का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ, आपको पता होगा कि 125 ईयर्स पुराना, मतलब आप ये समझिए 125 साल पुराना जो हमारा इंडियन पोस्ट ऑफ़िस एक्ट था, ठीक है, जो हमारा इंडियन पोस्ट ऑफ़िस एक्ट था, उसको अभी हाल ही में अमेंड कर दिया गया है, ठीक है, मतलब इसमें संशोधन कर दिया है। आप ये समझिएगा कि 125 साल पुराना जो हमारा इंडियन पोस्ट ऑफ़िस एक्ट था, उसको अभी हाल ही में अमेंड कर दिया गया है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कितने साल पुराना था, तो ये एक बार आप याद रखिएगा। बाकी ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आ रहा है बर्न स्विट्जरलैंड से। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। जैसा आपको पता है कि जो आपके एग्ज़ाम है उसमें स्पोर्ट्स प्लस आपके जो अवार्ड्स, इनका वेटेज काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। तो बेसिकली जितने भी आपके स्पोर्ट्स हैं, अवार्ड्स हैं, उनके तो मैं आपके चार पाँच क्वेश्चंस आपके इस सेशन में रखे ही रखता हूँ और बाकी और भी आपको एक्स्ट्रा नॉलेज देने की कोशिश करता हूँ। आप मुझे ये बताइए कि आपको एनी अवार्ड इस बार का किसको दिया गया? अभिलाष जिंदल, हुजूर शरण, थलप्पिल प्रदीप या फिर कॉलिन पॉल। देखो एक्चुअली क्या होता है, ऐसे क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं जिन अवार्ड का हमने नाम ही ना सुना हो, ठीक है। तो एनी अवार्ड अभी तक आपने नहीं सुना होगा I guess, but अब सुन लिया है तो हम इसको पूरा कवर करेंगे, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ एनी अवार्ड के बारे में, ठीक है, तो ये किसके द्वारा दिया जाता है? ये दिया जाता है आपका इटालियन oil and gas company के द्वारा, ठीक है? Italian oil and gas company के द्वारा दिया जाता है और इटली से आपको एक ही चीज़ याद, याद आती होगी। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए जल्दी से, इटली से आपको क्या याद आता है, ठीक है? अगर मैं आपसे बात करूँ एनी अवार्ड इस बार किसको मिला तो ये मिला आपके प्रोफेसर प्रदीप जी को। प्लीज़ आप इनका नाम याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है? अगर मैं आपसे बात करूँ कि ये प्रोफेसर प्रदीप कहाँ के हैं तो ये आपके आईआईटी मद्रास के हैं, ठीक है? और आईआईटी मद्रास की ब्रांच, फ़र्स्ट ओवरसीज ब्रांच कहाँ पे खुल रही है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे, ठीक है? क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्कस कर चुके हैं, अब आप रिलेट करेंगे, ठीक है? अगर मैं आपसे बात करूँ कि एक प्राइस और इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए, एबल प्राइस, ठीक है? अगर मैं बात करूँ एबल प्राइस, ये किस लिए दिया जाता है? ये दिया जाता है in the field of mathematics, ठीक है? In the field of mathematics दिया जाता है और इस बार का ये किसको दिया गया? इस बार का दिया गया लुइस कैफरेल को, ठीक है? एक बार ये देख लेना आप, लुइस कैफरेल को दिया गया है एबल प्राइस और ये क्वेश्चन आपके 100% कोई ना कोई सेट में पूछा जाने वाला है। स्टार मार्क कर लो, जितने स्टार कर सकते हो, ठीक है? और अगर मैं आपसे बात करूँ ओवर ओवरसीज की आपकी कहाँ पे खुली, तो ये खुली आपकी तंजानिया में, ठीक है? चलो आगे बढ़े। अच्छा, इटली का बता दिया आपने, इटली क्यों न्यूज़ में था आपको पता होगा ना, belt and road initiative China का, इटली ने यहाँ पे अब भी विड्रॉल कर लिया था। अच्छा, विड्रॉल से आपको एक चीज़ और याद आई होगी, अंगोला। अंगोला ने क्या विड्रॉल कर लिया था? ओपेक को यहाँ से विड्रॉल कर लिया था ओपेक में से, ठीक है? तो ये सारी चीज़ें ना कोरिलेट करना सीखो आप। अगर ये चीज़ सीख गए तो आप एक बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो CurrentAffairs में, ठीक है? तो please make sure to remember this की एनी अवार्ड्स आपका इटली की ऑयल एंड गैस कंपनी देती है और इस बार का प्रोफेसर प्रदीप को ये दिया गया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। भारत और कौन सी कंट्री ने अभी हाल ही में साइन किया है एक एग्रीमेंट जिसका नाम है हॉरिजन 2047, ठीक है? ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि 2047 का ये जो हॉरिजन मिशन है, ठीक है, ये एग्रीमेंट है, ये कौन सी कंट्री के साथ भारत ने किया गया है? जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में। अच्छा, ये वही कंट्री है जिसके जो आपके प्रेसिडेंट हैं वो आपके रिपब्लिक डे, जो रिपब्लिक डे आपकी जो परेड होगी उसमें आपके इस बार के चीफ गेस्ट होने वाले हैं, ठीक है? कौन है वो? एमेनुअल मैक्रॉन, ठीक है? अगर मैं आपसे बात करूँ, ये वही कंट्री है जिसके जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं वो first prime minister gay prime minister बने हैं, ठीक है? तो इनका नाम भी आपको याद रखना है, गैब्रियल एटल, ठीक है? अगर मैं वही बात करूँ कि ये वही कंट्री है जिसके साथ भारत होस्ट करती है वरुणा एक्सरसाइज, ठीक है? और वरुणा एक्सरसाइज में भारत की तरफ़ से कौन सी आईएनएस गई थी? INS Chennai plus INS Tej. ठीक है? ये वही कंट्री है जिसके साथ भारत ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस स्टार्ट किया था आपका 2015 में, जिसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में स्थित है। ठीक है? ये वही कंट्री है जिसका मॉन्ट ब्लैंक, ठीक है? मॉन्ट ब्लैंक अगर मैं बात करूँ, ये फ्रांस का हाईएस्ट माउंटेन है, ठीक है? जो आपका धीरे धीरे यहाँ पे कम हो रहा है, ठीक है? तो आपको ये भी याद रखना है कि मॉन्ट ब्लैंक कहाँ का है तो ये आपका हाईएस्ट माउंटेन है फ्रांस का, ठीक है? तो छोटी छोटी न्यूज़ है जो आपकी रिसेंटली न्यूज़ में आई थी, वो मैंने आपको यहाँ पे कवर करवाने की कोशिश करी है। तो आप ये बताइए कौन सी कंट्री है ये? ये है आपकी फ्रांस, ठीक है? तो ये चीज़ें आपको याद होना चाहिए और इसी से आप ये CurrentAffairs को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है? चलो। Happy army day, okay. Army day की हाँ आप सभी को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ, ठीक है? और इस बार का जो आर्मी डे परेड हो रहा है वो कहाँ पे हो रहा है? वो हो रहा है लखनऊ में, ठीक है? आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे कि इस बार का जो इंडियन एयरफोर्स डे की जो परेड हुई थी वो कहाँ पे हुई थी, ठीक है? चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं, फिफ्थ नंबर का, जिसमें आपको बताना है अभी हाल ही में नीति आयोग के द्वारा एक यहाँ पे रिपोर्ट रिलीज़ करी है जिसका नाम है एक्सपोर्ट प्रिपेयरनेस इंडेक्स रिपोर्ट, ठीक है? तो आपको बताना है एक्सपोर्ट में सबसे आगे स्टेट कौन सा है, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटका या फिर गुजरात। इस टाइप के क्वेश्चंस भी कई बार पूछे जाते हैं, तो हमें इसके लिए अवेयर रहना चाहिए। जल्दी से बताइए। अगर पहले मैं आपसे बात करूँ कि नीति आयोग के बारे में, ठीक है, नीति आयोग पहले क्या हुआ करता था? पहले ये था आपका प्लानिंग कमीशन, सबको पता होगा, ठीक है। मोदी जी आए, मोदी जी ने इसका नाम चेंज करके नीति आयोग कर दिया, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ कि नीति आयोग के द्वारा एक यहाँ पे मिशन है जिसका नाम है अटल इनोवेशन मिशन, सबको पता होगा I guess, ठीक है, जिसको हम एम के नाम से भी जानते हैं। अगर मैं आपसे बात करूँ नीति आयोग और कौन सा इंडेक्स देता है, तो नीति आयोग देता है आपका हेल्थ इंडेक्स, ठीक है। नीति आयोग और क्या देता है? नीति आयोग देता है इंडिया का इनोवेशन इंडेक्स। जैसे आपको पता है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स होता है, वैसे ही भारत का भी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स होता है जो नीति आयोग देता है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ गुड गवर्नेंस इंडेक्स, ये भी कौन देता है? ये भी देता है आपका नीति आयोग, ठीक है। तो ये आपको इंडेक्स भी याद रखना है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ कौन सा स्टेट बना है, वो बना है आपका तमिलनाडु, ठीक है। तो तमिलनाडु आपका हो चुका है आपका एक्सपोर्ट में टॉप पे, और इसको लॉन्च किया गया था नीति आयोग के द्वारा। अच्छा, तमिलनाडु क्यों न्यूज में था? मुझे तो एक सबसे पॉइंट इंपॉर्टेंट याद, याद आता है, सेकंड स्पेस पोर्ट बन रहा है हमारे प्यारे भारत का, वो बनेगा आपके तमिलनाडु में, ठीक है। और क्या बताऊँ, अच्छा खेलो इंडिया गेम्स।
खेलो इंडिया गेम्स, ये इस बार 2024 के कहाँ पे होंगे? ये होंगे आपके तमिलनाडु में, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ, तमिलनाडु में अभी इनॉग्रेट किया गया था पंबन ब्रिज, ठीक है, तो ये बात भी आपको पता होना चाहिए। प्रोजेक्ट डॉल्फिन, ठीक है, प्रोजेक्ट डॉल्फिन भी आपका स्टार्ट किया गया था तमिलनाडु में। बट अगर मैं डॉल्फिन की बात करूँ, अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश ने डॉल्फिन को अपना एक्यूटिक एनिमल यहाँ पे घोषित किया गया था, शायद आपको बताया भी था मैंने और आपको पता भी होना चाहिए। अगर मैं बात करूँ तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु का भी दो आपके जो जीआई टैग मिला था जिसका नाम है जदेरी, जो कि आपका एक यहाँ पे क्ले स्टिक्स है, प्लस आपका एक यहाँ पे उडू उडुंगदी, ठीक है, ये आपका गुड़ है, ठीक है, जो हम गुड़ खाते हैं ना, ठीक है, जैगरी, आप इसको जैगरी कह सकते हो, ठीक है। तो ये आपका दोनों अभी हाल ही में जीआई टैग मिला है और ये दोनों आपके तमिलनाडु के हैं, ठीक है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे कि अभी हाल ही में टर्मरिक को जीआई टैग मिला है, वो कौन से स्टेट की है, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम या फिर असम। देखते हैं इसका आंसर कौन बता पाता है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। India has signed a MOU with which of the following countries to establish IIT Delhi overseas campus, ठीक है। हमें आईआईटी मद्रास का तो बिल्कुल पता है, ठीक है। आईआईटी मद्रास का कहां पे ओपन हो रहा है? ये हो रहा है आपके तंजानिया में, ठीक है। अब आपको बताना है कि आईआईटी दिल्ली का कहां पे हो रहा है। अगर आपसे दिल्ली पूछ लिया तो वहां पे फंस जाओगे। <clears throat> जल्दी बताइए ये कहां पे ओपन हो रहा है? ये ओपन होगा आपका यूएई में, ठीक है। तो make sure to remember this, आपको याद रखना है और आपको बताना है इस बार की जो आपकी कॉप 28 की जो सबमिट हुई थी वो कहां पे हुई थी, ठीक है, याद आया कुछ, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं कि एक चीज और आपको याद रखना है कि जो सीबीएसई का एक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस यहाँ पे ओपन करने की बात की गई थी, सीबीएसई आपको सबको पता होगा, central board of secondary education, ठीक है। तो सीबीएसई का जो आपका एक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस यहाँ पे ओपन करने की बात की थी, तो वो कहाँ पे की गई है? वो की गई है आपके यूएई में, ठीक है। तो प्लीज आप इसको याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सीबीएसई वाला भी, आपका आईआईटी दिल्ली वाला भी, और आईआईटी मद्रास ओपन करेगा आपकी फर्स्ट ब्रांच तंजानिया में, ठीक है। तो चलो इसको याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा ये बताओ, हमारा प्यारा भारत हमारा प्यारा भारत कौन सी कॉप पे बिडिंग करके आया है? कौन सी कॉप बिडिंग करने की बात की गई है नरेंद्र मोदी जी के द्वारा? ठीक है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर ज़रूर बताइए। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। आपको बताना है fifteenth edition of nomadic elephant 2023 ये आपको बताना है कौन सी कंट्री के साथ हुई थी। आपको पता होगा इंडिया और कौन सी कंट्री के साथ होती है नोमैडिक एलिफेंट। जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में। ठीक है? देखो, जो आपकी नोमैडिक एलिफेंट है, ये किसके साथ होती है? ये होती है आपकी मंगोलिया के साथ। ठीक है? और मंगोलिया का कैपिटल क्या है? उलन बतूर, उलन बतर। ठीक है? ऐसे याद रख सकते हो उलन बतर। अगर मैं आपसे बात करूँ इसमें किसने पार्टिसिपेट करा था तो इसमें पार्टिसिपेट करा था Jammu and Kashmir light infantry ने। ठीक है, एक पॉइंट ये भी इंपॉर्टेंट है, आप इसको भी याद रखेंगे। ठीक है, और अगर मैं आपसे बात करूँ, इधर कौन सी कंट्री है? नेपाल। नेपाल की अगर मैं बात करूँ तो नेपाल के साथ कौन सी होती है? नेपाल के साथ होती है सूर्य किरण। ठीक है, और ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी आपकी पिथौरागढ़ में। ठीक है, पिथौरागढ़ यूके। ठीक है, उत्तराखंड में। ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूँ उत्तराखंड सॉरी उत्तराखंड तो हो गया हमारा यूनाइटेड किंगडम की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपकी हुई थी फ़र्स्ट आर्टिफिशियल सेफ्टी कॉन्फ्रेंस। ठीक है, तो ये भी आपको चीज़ें याद रखना है और मंगोलिया का तो इसका आंसर हो जाएगा कि नोमैडिक एलिफेंट किसके साथ हुई थी, तो ये हुई थी आपकी मंगोलिया के साथ। ठीक है, श्रीलंका की है एक मित्र शक्ति, ये भी आपसे पूछी जाएगी, मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताई कि मित्र शक्ति ये वही एक्सरसाइज है जिसमें आपके फ़र्स्ट टाइम आपका वुमेन्स ऑफिसर्स प्लस आपके जो पैरा कमांडोज हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है? तो मित्र शक्ति होती है इंडिया और श्रीलंका के बीच में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, चलो। <clears throat> जल्दी से बताइए, भारत का first regional AI news anchor, ठीक है? हमने बहुत सारी न्यूज़ देखी जिसमें फ़र्स्ट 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 था, बट हमने अभी तक ये नहीं देखा कि भारत का first regional artificial intelligence news anchor कौन है, जिसने मैं अभी अनवील किया गया उड़ीसा टीवी में, ठीक है? जैसे आपको पता होगा जो डिफरेंट डिफरेंट हमारे जो एंकर्स होते हैं, जैसे आपने आज तक वगैरह देखा होगा, पॉलिटिक्स का जब देखते होगे तो वो लड़ते रहते हैं आपस में, ठीक है? तो अब आप ये सोचो कि वहाँ पे बीच में अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बिठा दिया जाएगा, ठीक है? तो वो कौन है? सीमा, जूही, लीशा या फिर मिका? बताओ।
कौन है वो? तो याद रखिएगा ये है लीसा, ठीक है। अगर मैं बात करूं ये मीका कौन है, तो ये था आपका फर्स्ट सीईओ, ठीक है, फर्स्ट सीईओ था ये, आप इसको ये भी याद रख सकते हैं। अगर मैं आपसे बात करूं कूलिंस, कूलिंस का bird of the year, sorry bird नहीं, word of the year, flow flow में थोड़ा सा हो जाता है। कूलिंस का वर्ड ऑफ द ईयर क्या निकला इस बार? इस बार निकाला है उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। तो ये भी आप इसको याद रखेंगे। और एक पॉइंट मैं और बताता हूं, इंडिगो, इंडिगो ने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट यहाँ पे लॉन्च किया है जिसका नाम है आपका सिक्स ई के एस के आई, ठीक है। तो अगर आपसे पूछ लें कौन सी एयरलाइन के द्वारा किया गया, तो ये किया गया था इंडिगो के द्वारा, ठीक है। आपको पता होगा कि अभी यहाँ पे अयोध्या में यहाँ पे एयरपोर्ट का यहाँ पे उद्घाटन किया गया था, तो फर्स्ट फ्लाइट आपकी कौन सी उड़ी थी, तो वो उड़ी थी आपकी इंडिगो की, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आप यहाँ पे याद रख सकते हैं, ठीक है। चलो आप मुझे ये बताएंगे कि जेमिनी जो आपका एक चैटबॉट है वो कौन सी कंपनी का है? माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है, एप्पल या फिर गूगल या फिर आपकी कोई सी भी कंपनी ले लो, इंफोसिस, ठीक है। आपको बताना है जो जेमिनी आपका चैटबॉट है वो कौन सी कंपनी का है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपको पता होगा रिसेंटली लॉर्ड हनुमान, ठीक है, लॉर्ड हनुमान जी को अभी हाल ही में ऑफिशियल मैस्कट बनाया गया था एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का। तो आपको बताना है ये कहां पे होस्ट की गई थी। ये क्वेश्चन आपका 100% आपसे पूछा जा रहा है लॉर्ड हनुमान जी के रिलेटेड, ठीक है, पवन पुत्र हनुमान जी से रिलेटेड ये क्वेश्चन आपसे 100% पूछा जाएगा कि ये किन का मैस्कट बनाया गया था। जल्दी से बताइए <clears throat> कहां पे हुई थी ये? ये हुई थी आपकी <clears throat> कहां पे हुई थी? तो ये हुई थी आपकी थाईलैंड में, ठीक है, थाईलैंड में हुई थी आपकी। अगर मैं आपसे बात करूं इसमें टॉप कौन रहा, टॉप भी मैं आपको बता देता हूं टॉप किसने करा, तो टॉप करा जापान ने, ठीक है, सेकंड पे रहा आपका चाइना, ठीक है, और हमारा प्यारा भारत आया थर्ड नंबर पे, ठीक है। तो हमारे प्यारे भारत की आपको पोजीशन याद रखनी है कि आपका एशियन एथलेटिक चैंपियनशिप में रैंकिंग वाइज हमारा प्यारा भारत थर्ड नंबर पे था, ठीक है। तो ये बात आप याद रखेंगे। अच्छा, कुछ थोड़े से हम लोग यहाँ पे मैस्कट देख लेते हैं, जब यहाँ पे बात ही आई है तो थोड़े से मैस्कट को एक बार यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखूंगा, आप मुझे उसका आंसर बताओगे, ठीक है। आपको बताना है मोगा, देखते हैं कौन इसका बता पाता है, मोगा किसका मैस्कट है। दूसरा मैं लिखता हूं, एक कौन सा लिखूं मैं, तजूनी। तजूनी तो बता दोगे यार, बहुत बार मैंने डिस्कस करा। दूसरा और कौन सा लिखूं मैं, जूही, जूही भी लिख देते हैं, ठीक है। फोर्थ लिख देते हैं अपन जीतू, ठीक है। और कौन सा लिखे हैं, और कौन सा लिखे बताओ। <clears throat> एक शक्ति भी था, पहले पाँच के बता देता हूँ। देखो मोगा जो है आपका, जो मोगा है आपका वो का, वो कौन से इसका है, वो है आपका नेशनल गेम्स का, ठीक है। यार ये, ये पैसे वगैरह ये मत भेजो कुछ, जो क्या भेज रहे हो आप लोग। या जो आपकी जो ग्रंथ मैगजीन है वो आपको डिलीवर हो जाएगी, आपको ट्रैकिंग आईडी यहाँ पे मिल चुकी होगी। एक बार आपके मेल्स वगैरह चेक कर लीजिए, और अगर नहीं मिली तो मैं आपका चेक करके बता दूँगा। थोड़ा सा अभी इसमें डिस्टर्ब मत कीजिए, ठीक है। और ये पैसे वगैरह भेजा मत करो, ठीक है। चलो मोगा, मोगा अगर मैं बात करूँ आपसे, ये नेशनल गेम्स, ठीक है, नेशनल गेम्स का मैस्कट था। तजुनी की अगर मैं बात करूँ आपसे, तजुनू की, तजुनी किसका था, तो ये था आपका फीफा वर्ल्ड कप का, ठीक है, वुमेन्स फीफा वर्ल्ड कप का था आपका तजुनी। जूही आपका किसका था, जूही कौन बताएगा, ये था आपका वुमेन एशियन चैंपियनशिप का, ठीक है। और अगर आपका मैं बात करूँ जीतू किसका था, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, खेलो इंडिया गेम्स का, ठीक है। और जो शक्ति था वो था आपका आईपीएल का, ठीक है। तो ये आपको चार पाँच ये जो मैस्कट्स बताएँ, प्लीज आप इनको याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा मुझे ये बताओ, जो आपका मोगा था, ठीक है, आपको पता है नेशनल गेम्स कहाँ पे होस्ट हुए थे, ये होस्ट हुए थे आपके गोवा में। और आपको ये भी पता होगा कि जो गोवा में आपके हुए थे इसमें टॉप किसने करा, तो टॉप किया था महाराष्ट्र ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो हम लोग यहाँ पे जुलाई के CurrentAffairs भी कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली आपने देखा होगा कि हमने जो first second third practice set में आपने नवंबर और आपने दिसंबर के अच्छे कवर किए, ठीक है। फिर हमने सितंबर अक्टूबर के भी उसमें कवर किए, फिर हमने अगस्त के भी यहाँ पे कवर किए। तो हमने बहुत सारे यहाँ पे CurrentAffairs कवर कर चुके हैं, ठीक है। बस आप उसका टेंशन मत लो, मैं आपको हर एक सेट में बहुत सारी चीजें कवर करवा दूँगा। और कल हुआ तो मैं आपके दो सेट ले लूँगा और आपको टेंशन फ्री होके एग्जाम देने जाना, ठीक है। चलो आप मुझे बताइए कि बेसिल्स डे परेड, आपको बताना है इसको होस्ट यहाँ पे जो कमांड किया गया था इंडियन एयरफोर्स कंटीजेंट को, वो किसने किया था, कोई बताएगा? ये क्वेश्चन आपके पास हंड्रेड परसेंट एग्जाम में मिलेगा आपको, क्योंकि देखो रीजन मैं आपको बताता हूँ, <clears throat> रीजन मैं आपको इसका बताता हूँ, क्योंकि आपको पता होगा कि बेसिल्स डे परेड के जो हमारे बेसल्स डे परेड के चीफ गेस्ट कौन थे? किस किस को पता है? बेसल्स डे परेड के जो चीफ गेस्ट थे वो थे नरेंद्र मोदी जी, ठीक है? जैसे हमारा रिपब्लिक डे परेड है, वैसे ही आपका बेसल्स डे परेड होता है और ये कौन कंडक्ट करवाता है? ये भाई साहब फ्रांस की सरकार करवाती है, ठीक है? तो फ्रांस करवाता है और इस बार के जो हमारे चीफ गेस्ट हैं, वो कौन है? वो है आपके एमेनुअल मैक्रोन, ठीक है? पहले यहाँ पे जॉय बिडेन आने वाले थे, बट यहाँ पे उनने मना कर दिया, तो अब यहाँ पे एमेनुअल मैक्रोन को यहाँ पे इनवाइट किया गया है, ठीक है? और अगर मैं आपसे बात करूँ कौन कौन ने यहाँ पे इंडियन एयरफोर्स कंटीजेंट को हेड किया था, तो ये हेड किया था स्क्वाड्रन लीडर सिंधु रेड्डी जी ने, ठीक है? तो प्लीज़ आप इसको याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्ज़ाम में, ठीक है? चलो आगे बढ़े। अवनी चतुर्वेदी जी ने वीर गार्डियन किया था, ओके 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 ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, फटाफट करो यार क्वेश्चंस। ये क्या हो गया, दो मिनट रुकिएगा, थोड़ा सा कुछ ग्लिच है। क्या बोल रहे हो? हाईएस्ट अवार्ड भी दिया था फ्रांस ने तभी शायद, हाँ हाईएस्ट अवार्ड भी दिया था। वो क्यों नहीं रहा ये यार, यहाँ पे कुछ वर्क नहीं कर रहा है, दो मिनट आप रुकिएगा, कुछ ग्लिच है, ठीक है। कौन से क्वेश्चन पे थे हम लोग? हम लोग थे ट्वेल्थ पे, अब हमें करना है, हम लोगों ने टेंथ क्वेश्चन कर लिया है, ट्वेल्थ इलेवन, ठीक है। चलो फटाफट इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। <clears throat> काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको पता होना चाहिए। द वर्ल्ड हिंदू कांग्रेस 2023 कहां पे ये ऑर्गेनाइज की जाएगी, जल्दी से बताइए। <clears throat> बैंकॉक, कोलंबो, मैक्सिको या फिर श्रीलंका। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपका आने वाला है, जल्दी बताइए। <clears throat> देखिए जो वर्ल्ड हिंदू कांग्रेस है 2023 ये कहां पे ऑर्गेनाइज की जाएगी, तो ये ऑर्गेनाइज की जाएगी आपके थाईलैंड बैंकॉक में, ठीक है। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि जो आपकी एशियन एथलेटिक चैंपियनशिप थी वो भी आपकी थाईलैंड में यहाँ पे खेली गई थी, जिसके यहाँ पे मैस्कट थे लॉर्ड हनुमान जी। और अगर मैं आपसे बात करूं कि ये जो फर्स्ट टाइम आपकी जो हुई थी, ठीक है, एक चीज आपको और बता देता हूं, बहुत बार ये न्यूज में आई थी, वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस, ठीक है, वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस इस बार कहाँ पे हुई थी 2023 की? देखते हैं इसका आंसर कौन बता पाता है, शायद ये भी आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो ये हुई थी आपकी फिजी में, ठीक है, जिसका कैपिटल क्या है, जिसका कैपिटल है सुवा, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। और अगर मैं आपसे बात करूं, फिजी में हुई थी आपकी वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस 2023, और अगर आपसे पूछ लें फर्स्ट वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस कहाँ पे हुई थी, तो ये हुई थी नागपुर में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको ऐसा लग रहा होगा सर ये आप कहाँ पे लिंक करने लगे चीजों को, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार 2023 में पूछा गया था, ठीक है। तो I guess आपसे, अगर आपसे पुराने क्वेश्चंस पूछते हैं तो I guess ये बहुत एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं थाईलैंड के बारे में, ठीक है, थाईलैंड के बारे में अगर मैं कुछ डिस्कस करूं तो आपको पता है कि इस बार यहाँ पे जो एशियन चैंपियनशिप आर्चर भी हुई है, यहाँ पे twenty fifth Asian archer championship भी आपकी थाईलैंड में हुई थी, ठीक है। आप इसको याद रखो या मत रखो, कोई दिक्कत नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओशियन नेवल सिंपोजियम, आपसे ये पूछा जाएगा इस बार का ओशियन नेवल सिंपोजियम कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था आपका थाईलैंड में, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी चीजें हैं बट आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ट्वेल्थ क्वेश्चन आपको बताना है, जल्दी से बताइए। What is the name of the India's first artificial intelligent led language translator platform, ठीक है। एक्चुअली ये क्या करता है, फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे इंग्लिश में बोल रहे हो, ठीक है, बट यहाँ पे किसी को यहाँ पे हिंदी समझ में आती है, ठीक है, तो बेसिकली ये इसके बीच में यहाँ पे मीडिएटर बनेगा जिसका नाम है भाषिनी, ठीक है। तो ये क्या करेगा, उसको क्या करेगा, उस लैंग्वेज को यहाँ पे ट्रांसलेट करके आपके पास तक पहुँचाने का काम करेगा, ठीक है। तो बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि आप ये बताओ भाषिनी क्या है, तो भाषिनी आपको बताना है, ये एक इंडिया का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है जो कि आपका लैंग्वेज ट्रांसलेटर यहाँ पे प्लेटफॉर्म बनाया गया है, ठीक है। तो प्लीज आप इसको याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। बाकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बहुत सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं, तो आप मुझे कमेंट में बता दो इंडिया का फर्स्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्कूल कहां पे ओपन होगा। फर्स्ट ऑप्शन इज कर्नाटका, ठीक है, सेकंड ऑप्शन इज केरला, ठीक है, थर्ड ऑप्शन इज तेलंगाना, ठीक है, and fourth option is Andhra Pradesh, ठीक है। ऐसा ही क्वेश्चन आपको आपके आईबी के एग्जाम में मिलने वाला है, फिर आप बोलोगे सर मजा आ गया पेपर देके, ठीक है। चलो जल्दी से बताइए।
यार बिना ऑप्शन के ही आंसर दे दिया, वेरी गुड। चलो थर्टीन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। रिसेंटली आपको पता होगा कि भारत ने आपका एशियन कबड्डी चैंपियनशिप यहाँ पे जीत लिया था, तो आपको बताना है ये हुआ कहाँ पे था, किसके द्वारा यहाँ पे होस्ट किया गया था, जल्दी से बताइए। <clears throat> देखो पहले तो मैं आपको बता देता हूँ भारत के बारे में, ठीक है। भारत ने यहाँ पे एशियन कबड्डी चैंपियनशिप यहाँ पे जीता था, बट आपको हराया किसने था, ठीक है। इंडिया ने हराया किसको था, तो इंडिया ने हराया था ईरान को, जो कि आपका एससीओ का नया मेंबर भी है, ठीक है। तो ये बात आपको पता होना चाहिए। आप मुझे कमेंट सेक्शन में एक चीज बताएँगे जो बहुत बार आपसे एग्जाम में पूछी जाती है, इंडिया और पाकिस्तान ने एससीओ कौन से ईयर में ज्वाइन किया था? ये क्वेश्चन बहुत बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। और ये थोड़ा सा टफ लेवल का क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान ने दोनों ने एक साथ आपका एससीओ को ज्वाइन किया गया था सेम ईयर में। तो आप मुझे ईयर बताइए, मैं आपको बताता हूं फिर, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं, आपको बताना है ईरान जिसका कैपिटल क्या है, तेहरान, ठीक है। और ये कहां पे हुई थी, ये हुई थी आपकी साउथ कोरिया में, ठीक है। चलो, इंडिया और पाकिस्तान ने एससीओ कब ज्वाइन किया था, तो ये किया था आपके 2017 में। Please make sure to remember this, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत और पाकिस्तान ने एससीओ को कब यहाँ पे ज्वाइन किया था, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इस पे स्टार मार्क कर लो, बिल्कुल स्टार मार्क कर लो, क्योंकि मैं आपको बोल रहा हूं ये क्वेश्चन आपके किसी ना किसी सेट में आने वाला है, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा नेचुरल आर्क कहां पे डिस्कवर किया गया है, ठीक है, कौन से स्टेट में डिस्कवर किया है, आपने वो देखा होगा कुछ, ठीक है, इस टाइप का आपने एक इमेज देखी होगी, ऐसा कुछ पत्थरों से यहाँ पे बना हुआ रहता है, ठीक है, एक नेचुरल आर्क बना हुआ रहता है, ठीक है। तो बेसिकली ये काय से बनता है, तो ये बनता है आपका वेदरिंग से, ठीक है। अगर आप ज्योग्राफी पढ़ेंगे मुझसे तो और मजा आ जाएगा। ये बेसिकली आपका बनता है वेदरिंग से। जब यहां से इस पत्थर की वेदरिंग हो जाती है तो वो एक नेचुरल आर्क की तरफ यहाँ पे दिखता है। तो आपको बताना है कौन से स्टेट में यहाँ पे बना है वो, उड़ीसा, केरला, कर्नाटका या फिर मुंबई। सॉरी मुंबई स्टेट नहीं है, ऑप्शन थोड़ा सा गलत हो गया है, माफी चाहूंगा, महाराष्ट्र लिख लो। बताओ। डिस्कवर्ड बाय जीएसआई के द्वारा डिस्कवर्ड किया है, वेरी गुड, ठीक है। तो ये किया गया है उड़ीसा के द्वारा, ठीक है, love from Orissa, love for Orissa, okay, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बात करूं इस इंडी, इस नेचुरल आर्क के बारे में, तो ये आपका, इसका नाम क्या है, इसका नाम है सुंदरगढ़ नेचुरल आर्क, ठीक है, आप इस नाम से भी याद रख सकते हैं। और ये मिला कहाँ पे? ये मिला आपके उड़ीसा में, ठीक है। अच्छा, उड़ीसा से मैं आपको एक दो चीज यहाँ पे बता देता हूँ। एक आपको नाम याद रखना है प्रमीला मलिक, ठीक है। इन केस अगर आपसे एग्जाम में पूछ लें, क्योंकि आपको एक चीज मैं बताता हूँ, जब आपका प्रीवियस आपका आईबी का एग्जाम हुआ था उसमें आपसे क्वेश्चंस पूछे गए थे गवर्नर से रिलेटेड कि अभी हाल ही में कौन से गवर्नर यहाँ पे बने हैं, ठीक है, कौन से स्पीकर बने हैं, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन भी कई बार आ जाते हैं जो ज्यादा न्यूज में होते हैं, ठीक है। तो प्रमीला मलिक कौन बनी? ये फर्स्ट वुमेन स्पीकर बनी आपकी, फर्स्ट वुमेन स्पीकर बनी आपकी उड़ीसा की, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं, आपको पता होगा स्वाति नायक, स्वाति नायक को कौन सा अवार्ड दिया गया था? ये दिया गया था आपका नॉर्मल, नॉर्मन बोरलॉग अवार्ड, ठीक है। और ये कहाँ की है? ये भी आपकी उड़ीसा की है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं इस बार का वर्ल्ड कप हॉकी, ठीक है, क्रिकेट क्रिकेट का वर्ल्ड कप तो सबको पता है कि इंडिया ने होस्ट किया था आपका, जीता हमारा प्यारा भारत, ठीक है। वर्ल्ड कप आपका जो हॉकी का था वो किसने होस्ट किया था? तो वो होस्ट किया था उड़ीसा भुवनेश्वर में, ठीक है। और इस बार का जीता कौन था? तो जीता था आपका जर्मनी, जर्मनी जीता था ना। और इसको हराया किसने था? हराया किसको था? ये हराया था बेल्जियम को, ठीक है। बेल्जियम जिसका कैपिटल है ब्रुसेल्स और यहाँ पे हेडक्वार्टर किसका है? नेटो का, ठीक है। तो ये भी याद रख सकते हैं। और नेटो का आपका न्यू मेंबर आपका कौन बना है वो मुझे आप बताओगे, ठीक है। थर्टी फर्स्ट मेंबर आपका नेटो का कौन बना है कमेंट में बताओ। <clears throat> अच्छा, एक चीज मैं और बता देता हूँ, उड़ीसा से रिलेटेड मेरे को एक चीज याद आई है। उड़ीसा से दिख, रूबहू दिखती हुई चीज जिसका नाम है उड़ीसा, ठीक है। ये एक सिटी कहाँ पे? ये आपकी सिटी है यूक्रेन में, ठीक है, जिसको रशिया ने कैप्चर कर लिया था, ठीक है। ऐसी कुछ कहानी थी, बट आपको बस ये याद रखना है कि बेसिकली ये यूक्रेन में थी और बहुत ज्यादा ये साइट न्यूज में भी थी, ठीक है। चलो, तो नया कंट्री अभी यहाँ पे कौन सा बना है? ये बना है आपका फिनलैंड, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फोर्टीन क्वेश्चंस तो हो चुके हैं हमारे काफी परफेक्ट, अब आगे और बढ़ते हैं। चलिए फिफ्टीन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which country has become the first to ban plastic produce bags at supermarket, ठीक है। हाँ, ये उड़ीसा जो मैं आपको बता रहा था उड़ीसा के बारे में, ये आपकी अभी हाल ही में इसको क्या किया गया था, यूनेस्को डेंजर लिस्ट में आपका नाम आया था इसका, ठीक है। और ये यूक्रेन में ही है बेसिकली, ठीक है। तो आपको इतना याद होना चाहिए उड़ीसा कहां पर है। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट आपको बताना है कौन सी कंट्री बनी है ये फ़र्स्ट जिसने बैन कर दिया है plastic produce bags at super markets. देखते हैं इसका आंसर कौन बता पाएगा। ये बनी है आपकी न्यूजीलैंड, ठीक है। बेसिकली अगर मैं आपसे बात करूँ ये न्यूजीलैंड आपकी बनी है तो आपको ये बात पता होना चाहिए। और न्यूजीलैंड का कैपिटल क्या है? न्यूजीलैंड का कैपिटल है वेलिंगटन, ठीक है। Wellington is the capital of New Zealand. और अगर मैं आपसे बात करूँ कि न्यूजीलैंड ने अभी आपको पता होगा इनकम टैक्स को खत्म कर दिया था, ठीक है। और क्या करा था, स्मोकिंग यहाँ पे बैन कर दी थी, ठीक है। कुछ यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस लगा दिए थे। और यहाँ पे जो न्यू पीएम बने थे अब भी, उनका नाम था आपका क्रिस्टोफर लुक्सन, ठीक है। तो ये बात भी आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए, ठीक है। लेक्चर कितनी बजे तक चलता है? हाँ, लॉन्गेस्ट पैसेंजर ट्रेन, जो आपकी लॉन्गेस्ट पैसेंजर ट्रेन आपकी इंट्रोड्यूस की गई थी वो आपकी न्यूजीलैंड में की गई थी, ठीक है। तो आप एक पॉइंट ये भी यहाँ पे याद रख सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन का आपका देखते हैं। अभी हाल ही में आपको पता होगा कि अमित शाह जी ने अभी हाल ही में फाउंडेशन स्टोन रखी थी कंट्री का फ़र्स्ट कोऑपरेटिव सैनिक स्कूल कौन से स्टेट में रखा था? गुजरात, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान या फिर केरला? जल्दी से आंसर कीजिए, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर मैं आपको एक दो चीज और बताता हूं। आपको अभी हाल ही में पता होगा कि राजनाथ सिंह द्वारा, ठीक है, राजनाथ सिंह जी द्वारा अभी हाल ही में ऑल गर्ल सैनिक स्कूल कहां पे ओपन किया है, कौन इसका आंसर कर सकता है, ठीक है। बेसिकली ये ओपन किया है आपके यूपी में, और यूपी में कहां पे किया गया है? यूपी में किया है कृष्ण जन्मभूमि मथुरा में, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। और यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे जो सैनिक स्कूल है उसमें सिर्फ यहाँ पे गर्ल्स ही गर्ल्स यहाँ पे रहने वाली है, ठीक है। तो बेसिकली ये पॉइंट तो आपको याद रखना है। और अगर मैं आपसे बात करूं तो ये आपका गुजरात में यहाँ पे किया है, ठीक है। सब कुछ गुजरात में ही हो रहा है, <laughs> गलती से सबका आंसर गुजरात मत लगाया ना क्वेश्चंस में, ठीक है। आगे बढ़े। अच्छा, गुजरात का आपको बहुत सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं, जैसे आपकी जो द्वारका है, ठीक है, आपको पता है यहाँ पे वो होने वाला है, यहाँ पे सबमरीन यहाँ पे होने वाली है, ठीक है। अब भी आपको पता है डायमंड जो आपकी बिल्डिंग यहाँ पे बनाई थी, सूरत डायमंड कॉम्प्लेक्स, ठीक है। और, और क्या बताऊं मैं आपको, और क्या बताऊँ? <clears throat> यहाँ पे अब भी आपको पता होगा गुजरात वाइब्रेंट समिट हुई थी। ठीक है तो बहुत सारी चीज़ें गुजरात में होती रहती हैं और सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। एक दो लेक्चर्स आप देखेंगे, पुराने अगर अभी आप नए जुड़े हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप पुराने अगर देखोगे तो आपको सब कुछ यहाँ पे याद आ जाएगा। एक और मैं बता देता हूँ, नैनो डीएपी प्लांट भारत का फ़र्स्ट है और ये आया है गुजरात में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो ये क्वेश्चन अगर आपके एग्ज़ाम में नहीं पूछा तो फिर क्या पूछेंगे वो लोग, ठीक है, क्योंकि अभी हाल ही में आपकी जो इंडिया की करंट रैंकिंग है, ठीक है, वो आपको बताना है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में, ठीक है। एक्चुअली ये रैंकिंग इसलिए दी जाती है कि जो आपका पासपोर्ट है उसकी आपकी वैल्यू कितनी है, आपकी यहाँ पे जो कौन कौन सी कंट्रीज़ में आप वीजा फ्री जा सकते हो, तो बेसिकली ये आपकी रैंकिंग इसलिए दी जाती है। तो भारत की रैंकिंग की अगर मैं बात करूँ तो भारत की रैंकिंग पहले क्या थी और अब भी क्या थी वो भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो भारत की पहले रैंकिंग थी आपकी 87, ठीक है, और अब आ चुकी है भारत की रैंकिंग 80 नंबर पे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 2022 में आपकी रैंकिंग थी 87 और 80 आ चुकी है अब आपके 2023 में, और ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाने वाला है, ठीक है। क्योंकि बेसिकली अगर मैं बात करूँ हेनले का जो पासपोर्ट इंडेक्स आता है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। चलो अच्छा, फर्स्ट पे कौन है? फर्स्ट पे कोई बता सकता है कि फर्स्ट पे इस बार कौन आया? देखो most of the student Japan बता रहे हैं, ठीक है, यहीं पे आप मात खा जाओगे, ठीक है, क्योंकि इस बार टॉप जापान ने नहीं किया है, इस बार टॉप किया है सिंगापुर ने, ठीक है, मात खा गए ना इस बार, ठीक है। और सेकंड पे रहा है आपका, सेकंड पे जापान भी नहीं आया है, सॉरी सॉरी सेकंड पे जापान नहीं आया है, सेकंड पे आया है जर्मनी, ठीक है, इटली और स्पेन, इन दोनों ने यहाँ पे अपनी रैंक को शेयर किया है, ठीक है। तो आपको जो जापान जापान बोल रहे हैं प्लीज मत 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 करो आप जापान, ठीक है। और यार हंगर इंडेक्स की क्या बोल रहे हो कमेंट सेक्शन में? हंगर इंडेक्स की तो रैंक सबको पता है, हंगर इंडेक्स की रैंक है आपकी 111, चार आपके डायमेंशंस पे वर्क करता है आपका हंगर इंडेक्स, ठीक है। चलो अच्छा, एक चीज और मैं बताता हूं, आपको पता होगा सिंगापुर के साथ भारत एक एक्सरसाइज करता है जिसका नाम है आपका सिम्बेक्स। किस किस को पता थी एक्सरसाइज, ठीक है। इसमें भारत की तरफ से कौन कौन सी आईएनएस गई थी? तो इसमें गई थी आपकी रणविजय प्लस आपकी कावरती, ठीक है, प्लस आपकी सिंधु केसरी। ये तीन आपकी आईएनएस गई थी आपकी सिम्बेक एक्सरसाइज में, जो कि आपकी सिंगापुर के साथ होती है। और ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आपको पता है वरुणा में आपकी आईएनएस चेन्नई और तेज गई थी, वैसे ही आपकी सिंगापुर में आपकी जो सिम्बैक एक्सरसाइज है रणविजय, कावारती और सिंधु केसरी यहाँ पे गई थी। अच्छा, एक फैक्ट मैं और बताता हूं, मुझे एकदम से याद आया।
ये जो टाइटल है, बहुत पहले से ये जो टाइटल था वो किसके पास था? हांगकांग के पास, ठीक है। ये टाइटल का नाम मैं आपको बताता हूं, ये था आपका वर्ल्ड का फ्रीएस्ट कंट्री में से, ठीक है। फ्रीएस्ट कंट्री जो थी आपकी वर्ल्ड की, सॉरी फ्रीएस्ट इकोनॉमी, ये थी आपकी हांगकांग, ठीक है। बट अब यहाँ पे किसने सरपास कर दिया इसको? इसको सरपास कर दिया है सिंगापुर ने, ठीक है। अराउंड ये 40 सालों से इस ये टाइटल आपका हांगकांग के पास था, बट यहाँ पे अब सरपास कर दिया है सिंगापुर ने। तो सिंगापुर बन चुकी है वर्ल्ड की फ्रीएस्ट इकोनॉमी। जब भी आप देख सकते हैं आपका पासपोर्ट में भी यहाँ पे टॉप करता हुआ दिखाई दे रहा है हमें, ठीक है। <laughs> चलो आगे बढ़े, बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है। चलो 18 क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब भी हाल ही में इसको एक इन्वायरमेंटल क्लियरेंस मिला है जिसका नाम है केलाग नगर पेन मॉन्यूमेंट, ठीक है। आप बहुत प्यारा मॉन्यूमेंट यहाँ पे डिजाइन किया गया, मैंने तो सिर्फ फोटोज में देखा था, ठीक है। बट यहाँ पे आपका रिसेंटली न्यूज में आया था, पहले इसको गवर्नमेंट के जो क्लियरेंस वगैरह है उसमें यहाँ पे दिक्कत आ रही थी, बट अब इसको फाइनल अप्रूवल मिल चुका है। तो आपको बताना है ये कौन से स्टेट में है, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना या फिर तमिलनाडु, ठीक है। बेसिकली जो हम लोग CurrentAffairs कर रहे हैं ये आपके जुलाई के भी हैं, अगस्त के भी हैं, तो थोड़ा सा आपको रिकॉल करने में I guess थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, but to be very honest इस टाइप के क्वेश्चंस अगर पूछ लिए गए तो आप हंड्रेड परसेंट उसे अटेम्प्ट कर पाओगे। जल्दी से बताइए। तो आपको याद होना चाहिए कि आपका जो केला, जो केलाग नगर पेन मॉन्यूमेंट है वो कहाँ पे बन रहा है, वो बन रहा था आपका तमिलनाडु में, ठीक है। आपको एक चीज मैं और बताता हूं, इंडिया और रशिया एक मिलके आपका एक जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है जिसका नाम है कुंडल कुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट, ये आपका कहाँ पे, ये आपका तमिलनाडु में, ठीक है। चलो बताइए। चलो तो ये है आपका तमिलनाडु, आपको पता होना चाहिए केलाग नगर पेन मॉन्यूमेंट ये आपका तमिलनाडु है, ठीक है। अच्छा एक चीज और मैं बताता हूं आपको कि श्रीलंका और हमारे प्यारे भारत ने 40 सालों के बाद एक फेरी सर्विस स्टार्ट करी है, ठीक है? तमिलनाडु से यहाँ पे श्रीलंका यहाँ पे जाएगी, ठीक है? <clears throat> अगली बार यहाँ पे ये 40 सालों बाद यहाँ पे स्टार्ट करी है तो आपको ये पता होना चाहिए। और ये आपकी बढ़िया सी मतलब ये फेरी है, फेरी सर्विस स्टार्ट करी है 40 सालों बाद, ये आपकी जाएगी पार्क स्ट्रेट से, ठीक है? तो ये बात भी आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए, ठीक है? आगे बढ़ते हैं। जब तक आप 19 क्वेश्चन का आंसर बताओ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उस सर्विसेज़ का नाम है चेरिया पहली ये जो बोल रहे हैं ना, ये जो सर्विसेज़ का नाम है चेरिया पहली ठीक है? और श्रीलंका की तो बहुत सारी न्यूज़ है यार, कितनी बार डिस्कस कर चुके हैं। चलो। देखो, आपको बताना है, अभी हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अभी हाल ही में मलेरिया फ्री कंट्री यहाँ पे किसको घोषित कर दिया गया है? कोस्टारिका, पनामा, होंडुरस या फिर बेलीज, ठीक है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जितने भी 2023 के पीएससी के एग्ज़ाम्स हुए हैं, उसमें ये क्वेश्चन इतनी बार रिपीट हुआ है I guess जितने भी आपके जो पीएससी के एग्ज़ाम हुए, टू से थ्री पीएससी में आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है? कि अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने कौन सी कंट्री को आपका बना दिया गया है मलेरिया फ्री, ठीक है? पनामा कौन बोल रहा है यार? पनामा नहीं है। ठीक है तो ये है आपका बेलीज ठीक है, एक चीज़ मैं और बता देता हूँ, जो लोग यहाँ पे पूछ रहे हैं कि सर आपका जो PDF है वो कहाँ पे मिलती है तो वो मिलती है आपकी basically desire to learn Telegram channel पे, ठीक है। अगर आप सर्च करोगे अराउंड उधर फोर्टी प्लस के मतलब सब्सक्राइबर्स हैं, और आप desire to learn Instagram पे भी आप फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे अराउंड 180 के प्लस यहाँ पे फॉलोवर्स शामिल हैं, ठीक है। तो रिक्वेस्ट है आपसे कि आप ये वाली जो हमारी फैमिली है यूट्यूब की, इसको भी यहाँ पे आगे बढ़ाएँ और सब्सक्राइब करें चैनल को, बाकी आपकी इच्छा, ठीक है। चलो बेलीज की अगर मैं आपसे बात करूँ, बेलीज जिसका कैपिटल क्या है, वॉल्मोफेलन, क्या है यार, बेलमो, दो मिनट रुक जाओ मैं लिख देता हूँ, बेलमो फेनन, ठीक है। बस आप इतना याद रख लो, बेलीज का यहाँ पे ये वो है आपका। और एक चीज मैं और बता देता हूँ कि इंडिया यहाँ पे कब होगा, ठीक है, इंडिया आपका मलेरिया फ्री कब होगा, तो ये होगा आपका 2027, ठीक है। और आपका पूरी तरीके से इरिडिकेट कब कर देगा, मतलब खत्म कर देगा, तो वो कर देगा आपका 2030 तक, ठीक है। तो बस आपको ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं याद रखना है। जैसे मैंने आपको कल बताया था लिम्फेटिक फिलेरिसिस के बारे में, सिकल ई डिसीज के बारे में, तो वो वाले वीडियो सारे आपको देखना पड़ेंगे जब आप यहाँ पे कॉन्फिडेंट खुद से फील कर पाओगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है who among the following from India has joined the MCC world cricket committee ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे आपको पता है कि हॉल ऑफ़ फेम ठीक है हॉल ऑफ़ फेम में आपकी जो फ़र्स्ट आपकी जो फीमेल आई है, जिनका नाम है डियाना एडुल्जी ठीक है, उसी की लेवल का क्वेश्चन है आपका ये वाला क्वेश्चन क्योंकि इनने यहाँ पे ज्वाइन कर ली है एमसीसी वर्ल्ड क्रिकेट कमेटी तो आपको ये बताना है कि ये कौन है, मिथाली राज, सचिन तेंदुलकर, झूलन गोस्वामी या फिर वीवीएस लक्ष्मण। जल्दी से बताओ। <clears throat> कौन है ये? तो ये है आपकी झूलन गोस्वामी। स्पिनर है ना? स्पिनर थी अपनी, काफ़ी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इनने इंडियन टीम में। और सचिन की, सचिन तेंदुलकर की अगर मैं आपसे बात करूँ, तब भी हाल ही में इनका एक स्टैचू यहाँ पे अनवील किया गया था वानखेड़े स्टेडियम में, ठीक है? वानखेड़े स्टेडियम कहाँ पर है? तो ये स्थित है आपके मुंबई में, ठीक है? मुंबई मेरी जान। और अगर मैं आपसे बात करूँ कि वन फोर्टी फ़र्स्ट जो आपकी ओलंपिक की जो कमेटी की मीटिंग हुई थी, वो भी आपकी मुंबई में हुई थी, और ग्लोबल मैरीटाइम की जो आपकी मीटिंग हुई थी, वो भी आपकी मुंबई में हुई थी। तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं आपको बार बार डिस्कस करता हूँ that's are quite important for your IB exam ठीक है, आगे बढ़े। ट्वेंटी फ़र्स्ट क्वेश्चन बताना है आपको, ये क्वेश्चन तो यार जो टाइटन वाला क्वेश्चन है ना, ये तो आपकी I guess CDS में ही पूछा था शायद, ठीक है? CDS या एनडीए में पूछा था, ठीक है? तो अगर आपको बताना है कि जो इंडिया का सबमर्सिबल व्हीकल है, ठीक है, जिसको डेवलप किया गया है for the deep ocean mission के लिए, तो उसका नाम बताना है, मत्स्य सिक्स थाउज़ेंड, वमना, करुमा या फिर टाइटन, ठीक है, बताओ। <clears throat> अच्छा ये मत्स्य है क्या, ठीक है? देखो एक्चुअली क्या है मत्स्य की मैं आपको बताता हूँ, ये अराउंड 600 मीटर यहाँ पे ये नीचे जाएगा और यहाँ पे ये क्या सर्च करने जाएगा, जो आपके रेयर मिनरल्स होते हैं उनकी यहाँ पे स्टडी करने जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली एक सबमर्सिबल व्हीकल है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ लें कि मत्स्य 6000 क्या है, तो this is the submersible vehicle, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगर मैं आपसे बात करूँ टाइटन के बारे में, टाइटन क्या था, कोई बता सकता है टाइटन क्या था? देखते हैं आपको कितना पता है चीजें। टाइटन क्या था, कौन बताएगा? टाइटन भी कुछ आया था ना यार। हाँ, फर्स्ट ये आया है प्रियंजना का, प्रियंजना, ओके, प्रियाजन, प्रियंजना, <laughs> ठीक है।
ठीक है, ये जो आपका टाइटन था, ओशियन गेट आपने सुना होगा, ठीक है। तो ये जो आपकी जो टाइटेनिक आपका जो सबमर्ज्ड हुआ था उसकी यहाँ पे ये स्टडी करने गया था, आपका देखने गया था टाइटन। जैसे आपका ये सबमर्सिबल व्हीकल है वैसे ही आपका ये सबमर्सिबल व्हीकल था, ठीक है। जो आपका डेब्रिस यहाँ पे देखने गया था ओशियन गेट कंपनी का था, तो ये यहाँ पे देखने गया था, ठीक है, बस। और ये I guess फिर वापिस ये डिस्ट्रॉयड हो गया था, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, आपको बताना है कि अभी हाल ही में एक मैस्कट है नेशनल वाटर मिशन का, ठीक है, जिसको लॉन्च किया गया था vice president of India Shri Jagdeep Singh Dhankhar ji ने, ठीक है। तो आपको बताना है कि इसका यहाँ पे जो मैस्कट है वो क्या था, पीकू, शेरा, मोगा या फिर सवेज। जल्दी से बताइए। पहले तो मैं आपको नेशनल वाटर मिशन के बारे में बता देता हूं। नेशनल वाटर मिशन के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। जो इसका मैस्कट था, जो इसका मैस्कट क्या था, इसका मैस्कट था पीकू, ठीक है। Peaku is the mascot of national water mission. और अगर मैं आपसे बात करूं इसको टॉप किसने किया था, तो इसको टॉप किया था मध्य प्रदेश ने, ठीक है। स्टेट में टॉप किया था मध्य प्रदेश में। और डिस्ट्रिक्ट वाइज अगर हम बात करें तो ये टॉप किया था आपका गंजम डिस्ट्रिक्ट ने, ठीक है। और ये कहां पे गंजम डिस्ट्रिक्ट, ये है आपके उड़ीसा में, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि नेशनल वाटर मिशन के बारे में हमने जो डिस्कस किया है वो सारी चीजें आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं मोगा के बारे में, तो मोगा आपका क्या था, ये था आपका नेशनल गेम्स का मैस्कट, ठीक है। और अगर मैं आपसे बात करूं शेरा क्या था, तो शेरा आपका क्या था, इलेक्शन कमीशन का मैस्कट, ठीक है। इलेक्शन प्रमोट करने का यहाँ पे पंजाब में, ठीक है, उसको बनाया गया था शेरा को मैस्कट। और एक चीज मैं और बताता हूं, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा क्योंकि 2023 ऑलमोस्ट वो लोग पूरा कवर कर सकते हैं। तो आपको पता है इस बार का जो ओलंपिक चेस ओलंपियाड था, सॉरी <clears throat> जो चेस ओलंपियाड था आपका, वो भारत में यहाँ पे हुआ था, ठीक है। तो इसका मैस्कट क्या था और ये कहाँ पे हुआ था, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसका मैस्कट था थाम्बी, और ये कहाँ पे हुआ था चेस ओलंपियाड, कौन से स्टेट में, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, जल्दी से बताओ। कहाँ पे हुआ था आपका चेस ओलंपियाड?
जो आपका चेस ओलंपियाड हुआ था, वो हुआ था आपका तमिलनाडु में, ठीक है? Most of the student recall नहीं कर पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपका आया हूँ यहाँ पे, हम लोग जो 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके प्रैक्टिस कर रहे हैं, और इसमें आपका ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है? अच्छा ये सेवेज क्या था? सेवेज भी आपका अगर मैं बता दूँ तो जो आपका नेशनल गेम्स 2023 का तो मोगा है, बट 2022 का क्या था? तो ये था आपका सेवेज, ठीक है? तो आप इसको भी याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, बताओ 23 का क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप ये सोचते हो कि यार सर तो सारे ही इंपॉर्टेंट बोलते हैं, यार क्योंकि मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आपके लिए लाता हूँ, <laughs> बेसिकली इंपॉर्टेंट ही लाता हूँ तो वो सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, राइट? बताओ, आपको बताना है भारत का फर्स्ट हाइड्रोजन प्लांट आपका कौन से स्टेट में कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, ठीक है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे आपका नैनो डीएपी प्लांट इंपॉर्टेंट है, वैसे ही आपका फर्स्ट हाइड्रोजन प्लांट भी इंपॉर्टेंट है। कहां पे किया जाएगा? गुजरात में नहीं दादा, कौन बोल रहा है गुजरात? गलत बता रहे हो गुजरात, हर चीज गुजरात में नहीं की जाएगी, ठीक है? ये किया जाएगा आपके हरियाणा में, ठीक है? तो प्लीज आप इसको याद रखिएगा, इंडिया का फर्स्ट हाइड्रोजन प्लांट होने वाला है और ये गुजरात में नहीं किया जाएगा, ठीक है? चलो, अगर मैं आपसे बात करूं, आपको हरियाणा से क्या याद रखना है, आपको पता होगा इस बार का जो खेलो इंडिया पैरा गेम्स हुए थे, किस किस को याद है कहां पे हुए थे? ये हुए थे आपके नई दिल्ली में और ये फर्स्ट टाइम हुए थे। तो इसको यहाँ पे जीता किसने, टॉप किसने किया था? वो किया था हरियाणा के शेरों ने, ठीक है? चलो, हरियाणा ने टॉप किया था। और अगर मैं आपसे बात करूं इस बार की जो विजय हजारे ट्रॉफी हुई थी, ठीक है, उसको किसने जीता था? उसको भी आपका हरियाणा ने जीता था, ठीक है? अगर मैं आपसे बात करूं साइंस फेस्टिवल 2024, ये कहां पे होगा? तो ये भी होगा आपके हरियाणा में, ठीक है? तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखना है जो कि आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो सकते हैं, ठीक है? चलो, अच्छा आप मुझे ये बताओ, इस बार का जो दिव्यांग पुरस्कार है, ये फर्स्ट टाइम ही दिव्यांग पुरस्कार दिया गया है, ये आपका मेल में किसको दिया गया और फीमेल में किसको दिया गया, कमेंट सेक्शन में ये अब आपको बताना है, ठीक है? <laughs> जल्दी से बताइए।
देखिए, अगर मैं आपसे बात करूँ, ये दिया गया था आपका सुमित अंटिल को, ठीक है? और ये दिया गया था आपका शीतल देवी को, ठीक है? ये आपके, पता है आपको, ये आर्चर है आपकी। अच्छा ये बताओ सुमित अंटिल कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? ये क्वेश्चन आपको आएगा। सुमित अंटिल कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं? इजी क्वेश्चन देखो नीरज चोपड़ा अगर पूछेंगे तो मोस्ट ऑफ़ द स्टूडेंट बता देंगे, भाई साहब जेवलिन से हैं, ठीक है? सुमित अंटिल का कौन बताएगा? कौन याद रखेगा सुमित अंटिल का, ठीक है? तो आपको बताना है सुमित अंटिल कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, जल्दी से बताओ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं आपका twelfth edition of exercise Aquarion, ठीक है? आपकी कौन सी कंट्री के साथ होती है? ये होती है इंडिया और मालदीव्स के बीच में, ठीक है? तो आपको बताना है इंडिया और मालदीव्स के बीच में ये होती है। लेकिन आपको पता है अभी मोदी जी ने यहाँ पे लक्षद्वीप में जाके जो काम किया, उसके बाद यहाँ पे बॉयकॉट मालदीव्स बॉयकॉट मालदीव्स यहाँ पे सब लोग चिल्लाने लगे हैं, ठीक है? तो अब ये एक्सरसाइज होगी या नहीं होगी वो मुझे नहीं पता, बट ये होगी, ठीक है? डिफेंस का अलग यहाँ पे नेचर होता है, बट हाँ अगर हम बात करें एक्यूवीरियन एक्सरसाइज तो आपको बताना है ये कहाँ पे हुई थी। <laughs> ये हुई थी आपकी कहाँ पे? <clears throat> कौन बताएगा? ये हुई थी आपकी उत्तराखंड में, ठीक है? उत्तराखंड में आपको पता है मोस्ट ऑफ़ द एक्सरसाइज यहाँ पे होती ही है, ठीक है? अच्छा ये बताओ मुझे, लक्षद्वीप का जो आपका मिनिकॉय है, ठीक है, वो आपका यहाँ पे एक बाउंड्री यहाँ पे शेयर करता है मालदीव्स के साथ, मतलब एक चैनल यहाँ पे शेयर करता है। जैसे हमारा अंडमान एंड निकोबार में यहाँ पे एक चैनल होता है, वैसे ही आपका लक्षद्वीप और मालदीव्स के बीच में होता है। तो इस चैनल का नाम क्या है, ये आपसे स्टैटिक में पूछा जा सकता है। बताओ कौन सा चैनल ये? आठ डिग्री, नौ डिग्री, दस डिग्री या फिर ग्यारह डिग्री। टेम्परेचर की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ये आपसे चैनल की बात कर रहा हूं। नहीं तो आप अपने घर का टेम्परेचर बता दो, सर अब भी बहुत ठंड पड़ रही है, आठ डिग्री हो रहा है, ठीक है। तो ये है आपका आठ डिग्री चैनल, प्लीज इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है बहुत, ठीक है। चलो आगे बढ़े। अच्छा यहाँ पे अभी जो नए प्राइम मिनिस्टर बने थे उनका नाम क्या था? उनका नाम था मोहम्मद म्यूजी करके कुछ थे, तो आप इनका ये नाम भी याद रख लेना, ठीक है। बाकी तो अभी मालदीव से कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, बस यही लक्षद्वीप मालदीव की ये कहानी चल रही है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आप ये सोचेंगे सर फिर से अब वो फिर से आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे आ जाता है हर क्वेश्चन में, ठीक है। तो बेसिकली आप खुद देखो ना, ये फर्स्ट इंडियन है, पहली बात फर्स्ट इंडियन है, और इनको कौन से अवार्ड से चुना गया है? यूनेस्को का मिकेल बैटसे अवार्ड, ठीक है। और आप ये सोचो कि जो आपका आईबी का एग्जाम है उसके फेमस आपके जो क्वेश्चंस है वो हैं आपके अवार्ड प्लस आपके स्पोर्ट्स, ठीक है। मतलब आपके most of the question awards और स्पोर्ट्स से ही भर भर के पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो आपको बताना है यूनेस्को का मिकेल बैटसे अवार्ड किसको मिला था। तो अब आ गया समझ में कि ये इंपॉर्टेंट है या नहीं। अच्छा किस किस को ये लगता है कि ये इंपॉर्टेंट है?
कौन बताएगा? ये किसको दिया गया था? ये दिया गया था जगदीश एस बकान को, ठीक है? जगदीश एस बकान को दिया गया था तो आपको ये पता होना चाहिए। एक बार मैं यूनेस्को आपको रिवाइज करवा देता हूँ। यूनेस्को का हेडक्वार्टर है आपका पेरिस में और फोर्टी फ़र्स्ट आपकी जो आपकी यूनेस्को ने आपकी साइट चुनी गई थी, वो थी आपकी शांति निकेतन, जो कि आपकी वेस्ट बंगाल में स्थित है। और होयसला टेंपल जो कि आपकी कर्नाटका में स्थित है, ठीक है? सिटी ऑफ़ लिटरेचर आपका बोला गया कोझिकोड को, सिटी ऑफ़ म्यूज़िक आपका बोला गया आपका ग्वालियर को, ठीक है? इतना तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए रिलेटेड टू द यूनेस्को, जो ये आपकी चार साइट्स हैं, बेहद ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपसे एग्ज़ाम में पूछी जा सकती है, ठीक है? <laughs> एक बंदा है बोल रहा है, सर ये इंपॉर्टेंट नहीं है। और अगर वो इंपॉर्टेंट देखो कुछ कई बार ऐसा भी हो जाता है कि आप इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं समझ रहे हो और आपके सेट में ये क्वेश्चन फंस जाएगा। ठीक है? तो बेसिकली कई बार ऐसा भी हो जाता है, मेरे साथ भी हुआ है कई बार, ठीक है? मैं सोचता था यार ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसे स्किप करके चले जाओ, ठीक है? और वही क्वेश्चन एक बार मेरे सेट में आ चुका है, ठीक है? तो ऐसी कहानियाँ होती हैं, आप इसे इंपॉर्टेंट ना मानो, बट मैं इस क्वेश्चन को बेहद इंपॉर्टेंट मानता हूँ। आगे बढ़ते हैं। चलिए एक क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पे आपको पता है कि मिनिस्ट्री के भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, गवर्नमेंट स्कीम्स के तो पूछे ही जाते हैं, बट हाँ आपसे आपसे मिनिस्ट्री के भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपको बताना है अभी हाल ही में माहिर, ठीक है, माहिर जो आपका है वो कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा यहाँ पे लॉन्च किया गया था। एक तो इसमें आपकी शामिल है मिनिस्ट्री ऑफ़ पावर और एक और आपको मिनिस्ट्री बताना है कौन सी इसमें शामिल है। ठीक है? तो इसमें आपकी जो शामिल है वो है आपकी ministry of new and renewable energy, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगर मैं आपसे बात करूँ ये आपका माहिर इनिशिएटिव क्यों लॉन्च किया गया है, ये बेसिकली लॉन्च किया है कि हम लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पे रिसर्च में आगे बढ़ पाए, ठीक है? रिसर्च में हम लोग आगे बढ़ पाए, इसलिए ये इनिशिएटिव को लॉन्च किया है, ठीक है? आप मुझे एक चीज बताइए, आपको बेसिकली अब मिस्टी स्कीम तो याद हो चुकी होगी, इतनी बार मैंने आपको बता दी है, ठीक है? एक ये बता दो और एक और कौन सी बताओगे? अच्छा विश्वकर्मा स्कीम भी बता दो, लगे हाथ, ठीक है? बस ये दोनों मुझे बता दो ये किससे रिलेटेड है। मिस्टी स्कीम आपको बताना है किससे है और विश्वकर्मा स्कीम यहाँ पे किससे रिलेटेड है। चलो विश्वकर्मा तो मैं बता देता हूँ, ये आर्टिशियंस लोगों के लिए है और आप मिस्टी स्कीम का आप बताओगे, ठीक है? आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अब मैं कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि ये जो फ्रेशर आइलैंड है इसका नाम चेंज करके यहाँ पे की गड़ी यहाँ पे रख दिया गया है, ठीक है। और ये लार्जेस्ट सैंड आइलैंड है। आप ये सोचो यार, पूरी वर्ल्ड में, वर्ल्ड का लार्जेस्ट सैंड आइलैंड है और उसका नाम चेंज करके रख दिया गया, तो क्या ये इंपॉर्टेंट नहीं होगा? ठीक है, तो बेसिकली अब आप ये खुद सोचो, मैं तो कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि आप सोचोगे हर क्वेश्चन में सागर सर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बोलते हैं, ठीक है। तो यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, इटली या फिर इंडोनेशिया, कहाँ पर है ये बताओ, कहाँ पर है ये, कौन बताएगा? बिल्कुल सही बोल रहे हो प्रीतम, आपने ऑस्ट्रेलिया बोल के क्वेश्चन मार्क किया है, डेफिनेटली ये ऑस्ट्रेलिया में ही है, ठीक है। जब आप एग्जाम दो तो वहाँ पे क्वेश्चन मार्क अपने दिमाग में मत लाना, सीधे लगा देना अगर आपको लग रहा है, क्योंकि आपके पास सोचने तक का भी टाइम नहीं है वहाँ पे, ठीक है। आप जितना सोचोगे, क्वेश्चन मार्क अपने दिमाग में लाओगे, उतनी कंफ्यूजन क्रिएट होगी, ठीक है। तो आपके पास सिर्फ 60 मिनट्स है और 60 मिनट में आपको क्या हासिल करना है वो आप खुद से रूबरू हो चुके हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो आपको अगर मैं बात करूँ, ये आपका ऑस्ट्रेलिया में आपका ये आइलैंड है जिसका भी हाल ही में नाम चेंज करके रख दिया गया है की गरी आइलैंड, और ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। अब मैं आपको एक दुख बताता हूँ जो मेरा कभी खत्म ही नहीं हो रहा है, शायद आपका भी नहीं ना हो, ठीक है। इस बार का जो वर्ल्ड कप जीता था वो जीता था आपका ऑस्ट्रेलिया ने, ठीक है। चलो, और अगर मैं आपसे बात करूँ, ऑस्ट्रेलिया आपका मालाबार एक्सरसाइज को भी होस्ट कर रहा है, ठीक है। और भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है अस्त्र हिंद, ठीक है। और आपका जो ऑस्ट्रेलिया है उसमें आपके जो साइक्लोन है उसको किस नाम से बोला जाता है, ये बोला जाता है विली विली, ठीक है। और ऑस्ट्रेलिया में एक साइक्लोन आया था जिसका नाम था जैस्पर, काफी इंपॉर्टेंट है यार जैस्पर तो, ठीक है। चलो, कोई पूछ रहा है सर एक बार टाइम का डिस्ट्रीब्यूशन बता दो, कैसे क्या अटेम्प्ट करना है। आप लास्ट तक रुको, लास्ट में एक फोर्टी नाइन्थ वाला जो क्वेश्चन है वो आपका हंड्रेड परसेंट आएगा, वहाँ तक आप रुके रहो, बस मैं आपको उस टाइम बता दूँगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ट्वेंटी एट्थ नंबर पे हम लोग चलते हैं, आपको बताना है फर्स्ट इंडियन, ठीक है, फर्स्ट इंडियन जिनने जीता है आपका एशियन फेंसिंग चैंपियनशिप। आपको बताना है ये जगमीत कौर, जोशना चिरस्टी या फिर ऋषिका खजूरिया या फिर भवानी देवी, देवी कर लो इनको, ठीक है। चलो, तो कौन है वो फर्स्ट इंडियन जिनने एशियन फेंसिंग चैंपियनशिप में आपका मेडल जीता है और ये बन चुकी है फर्स्ट इंडियन जिनने फेंसिंग में गोल्ड मेडल लेके आई है। अब आपको ये क्वेश्चन ऐसे नहीं आएगा, आपको ये क्वेश्चन पता है कैसे आएगा, भवानी देवी।
related to which sports आपको ये पूछा जाएगा, ठीक है? आपको दे दिया जाएगा क्रिकेट, ठीक है, फुटबॉल, हॉकी और दे देंगे एंड में फेंसिंग, ठीक है? तो क्या लगाओगे आंसर? आप लगा देना आंख बंद करके फेंसिंग और आगे बढ़ जाना, ठीक है? तो बेसिकली आपका भवानी देवी से आपको याद रखना है कि ये फेंसिंग से रिलेटेड है और इनने अभी हाल ही में ये फ़र्स्ट इंडियन बनी थी जिनने ये मेडल जीता था, ठीक है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपकी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, जैसा आपको पता है हम लोग डिफेंस पे भी काफ़ी ज़्यादा फोकस करते हैं। हम लोगों ने आपका स्पोर्ट्स अवार्ड काफ़ी हर एक चीज़ पे फोकस करते हुए ये CurrentAffairs को कंप्लीट करवाने की ठानी थी, ठीक है? तो आपको बताना है कि आपकी जो आईएनएस सतपुरा है, वो आपकी नेवल एक्सरसाइज कोमोडो 2023 में गई थी। तो आपको बताना है कौन सी कंट्री के द्वारा होस्ट की गई थी। किसी किसी ने तो फ़र्स्ट टाइम में नाम सुना होगा, यार कोमोडो एक्सरसाइज क्या है, ठीक है? कौन कौन है वो लोग? जिनने कोमोडो एक्सरसाइज ही फ़र्स्ट टाइम सुनी है। ठीक है? तो ये बेसिकली आपकी कौन सी कंट्री के द्वारा होस्ट की गई थी? ये होस्ट की गई थी आपकी, चलो मैं आपको बताता हूँ कौन सी कंट्री थी, आप मुझे बताना। ये वही कंट्री है जिसने आपकी 2023 की फोर्टी सेकेंड आसियान समिट को होस्ट किया था, ठीक है? ये वही कंट्री है जहाँ पे आपका ईबू वॉल्केनो आपका इरप्ट हुआ था, माउंट मेरापी आपका इरप्ट हुआ था, ठीक है? डिफरेंट डिफरेंट वॉल्केनो यहाँ पे इरप्ट होते ही रहते हैं, ठीक है? ये वही कंट्री है जो कि आपकी ट्रायोका का पार्ट है, ठीक है? ट्रायोका क्या है? ट्रायोका आपका इंडोनेशिया, ठीक है? उसके बाद आपका हमारा प्यारा भारत और उसके बाद आपका ब्राजील, ठीक है? तो ये आपकी कौन सी कंट्री है आपको पता लग चुकी होगी, बताओ कौन सी है, ठीक है? <clears throat> अच्छा, यहाँ पे एक अभी एक स्पीड रेल ट्रेन यहाँ पे स्टार्ट हुई थी जिसका नाम था वूश, ठीक है? काफी एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे ट्रेन सर्विसेज स्टार्ट हुई थी जिसका नाम था आपका हाई स्पीड ट्रेन थी ये, जिसका नाम उनने दिया गया था वूश, ठीक है? तो ये कंट्री कौन सी है? ये कंट्री आपकी इंडोनेशिया। 2023 की चेयरमैनशिप आपकी इंडोनेशिया के पास थी और 2024 की आपकी आ जाएगी लाओस के पास, ये भी आपको याद रखना है। और आसियान में 10 मेंबर हैं और जो 11वां मेंबर आपका जो ऐड होगा जिसका नाम है टिमोर लेस्टे, जहाँ पे मोदी जी ने आपके बोला है कि हम दिल्ली में आपकी एक एम्बेसी ओपन करने की यहाँ पे बात की गई थी आपकी फोर्टी सेकेंड आसियान समिट में, ठीक है? इतना मैंने कनेक्ट करके आपको डॉट्स लेके पहुँच गया, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे थर्टी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अब आपको ये लगे या ना लगे, बेसिकली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है? बेसिकली आपको पता होगा कि नौरादेही और आपका जो दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसको आपको टाइगर रिजर्व यहाँ पे घोषित किया गया है, तो वो कौन से स्टेट में है? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश या फिर उड़ीसा। ये स्टेट को आपका टाइगर स्टेट भी कहा जाता है, ठीक है?
<clears throat> बताओ। और आपको यह भी बताना है कि टोटल हमारे भारत में टाइगर रिजर्व्स कितने हैं? देखते हैं कौन इसका आंसर कर पाएगा। बताओ। कौन इसका आंसर कर पाएगा कि टोटल टाइगर रिजर्व हमारे भारत में कितने, अगर इनके हिसाब से पूछ लिया गया कि टोटल टाइगर रिजर्व्स कितने हैं तो। टोटल कितने हैं? टोटल है आपके 54 ठीक है? टोटल है आपके 54 अगर मैं आपसे बात करूँ 54 आपके टोटल टाइगर रिजर्व्स यहाँ पे शामिल हैं। ठीक है 54 अभी कौन सा बना था? किस किस को पता है? 54 है, आपको ये पता होना चाहिए, और जो आपका बना था वो बना था आपका दुर्गावती टाइगर रिजर्व, जो कि आपका मध्य प्रदेश में है, ठीक है? चलो, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है कि आपका गांधी पीस प्राइज 2021 ये किसको दिया गया? इसरो को या फिर रामकृष्ण मिशन, गीता प्रेस गोरखपुर या फिर ब्रह्मा कुमारी को? कौन बताएगा? ठीक है तो ये दिया गया आपका गीता प्रेस को, और अगर मैं आपसे बात करूँ गीता प्रेस के बारे में तो आपकी गांधी, जो गांधी पीस प्राइज यहाँ पे दिया गया है। और अगर आपसे पूछ लें कि फ़र्स्ट गांधी प्राइज, यार ये ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चल रहा है आपका गांधी पीस प्राइज, आपको ये भी पता होना चाहिए कि फ़र्स्ट गांधी पीस प्राइज किसको मिला था, ठीक है। ये बेसिकली नाम थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट आप याद रखिएगा, जूलियर नायर, ऐसा कुछ करके आप याद रख सकते हो। फ़र्स्ट गांधी पीस प्राइज यहाँ पे इनको दिया गया था इन द ईयर 1995 में, ठीक है। तो प्लीज़ आप make sure to remember this कि आप इसको याद रखेंगे। बाकी 2021 का गांधी पीस प्राइज दिया गया गीता प्रेस, जो कि आपकी गोरखपुर में स्थित है, ठीक है। बाकी मैं आपको बहुत सारी चीजें रिलेट कर चुका हूं, अब हमारा काम है कि हम ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को करें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आप देखो कितना इंपॉर्टेंट है। अब आप इस पे मत बोलना कि सर ये तो नहीं आएगा। अच्छा, किस किस को ये वाला सेट में चाहिए आपके? 57 ज्ञानपीठ अवार्ड, बताओ 57 ज्ञानपीठ अवार्ड किसको दिया गया था? ये वाला किस किस को चाहिए आपने सेट में? अनीता देसाई, विक्रम सेठ, प्रीति शिनॉय, दामोदर मोजो, ठीक है। यार एक चीज मैं आपको बताता हूं, जो आप बोलते हो कि सर स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन, जो मैं आपको एक्स्ट्रा नॉलेज दे रहा हूं ना आपसे, उससे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस भी बन जाएँगे, ठीक है।
और आपके जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है वो आपसे चार से पाँच पूछे जाते हैं, बट आप उसके कारण आप पूरा टाइम वेस्ट कर सकते हो आपका, ठीक है। तो बेसिकली हमें जो पंद्रह क्वेश्चन आ रहे हैं उसको हमें टारगेट करना है, ना कि ये जो चार पाँच क्वेश्चंस आ रहे हैं इसमें से भी आपके बनेंगे, तीन क्वेश्चंस गारंटीड बनेंगे। बट आप ये मत बोलो कि सर आप स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस कराओ, यार अगर ऐसे क्वेश्चंस आ गए उस टाइम क्या करोगे कि 57 ज्ञानपीठ अवार्ड किसको मिला और फर्स्ट ज्ञानपीठ अवार्ड किसको मिला था, बताओ। ऐसा क्वेश्चन आ गया वहाँ पे क्या करोगे? अरे किसको मिला था फर्स्ट? <laughs> फर्स्ट किसको मिला था? कुछ शेखर करके है ना, आ, जी शेखर कुरुक, ठीक है, इनको मिला था आपका फर्स्ट ज्ञानपीठ अवार्ड और ये मिला था आपका 1965 में, ठीक है। और ज्ञानपीठ अवार्ड दिया क्यों जाता है ये भी आपसे पूछा जा सकता है। ये दिया जाता है आपसे क्यों? क्योंकि आपका हाईएस्ट लिटरेसी वर्क यहाँ पे दिखाई पड़ता है, ठीक है। अगर आपका हाईएस्ट लिटरेरी वर्क है तो आपको ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित किया जाता है, ठीक है। तो इस बार का किसको दिया गया? इस बार का दिया गया दामोदर मोजो को, ठीक है। तो आपसे स्टेटमेंट में बना के पूछ सकते हैं कि ज्ञानपीठ अवार्ड 57 किसको दिया, फर्स्ट किसको दिया, कौन सी फील्ड में दिया जाता है। ऐसे क्वेश्चन ही तो स्टेटमेंट बनाते हैं यार, समझ रहे हो। और उन लोगों के पास इतना टाइम नहीं है कि वो इतने टफ टफ स्टेटमेंट बना पाए, ठीक है। उस टाइम शायद आईबी वाले में टाइम था, बट इस बार तो वो अभी तक एडमिट कार्ड नहीं दे पाए, तो पता नहीं क्या करने वाले। बट हाँ, हमें अपना बेस्ट देना है और हमेशा अपना बेस्ट देंगे, क्योंकि आप खुद देख सकते हो मैं चार दिन से आपकी कंटिन्यूअसली क्लास ले रहा हूँ, मेरा गला दुख रहा है, सब कुछ हो रहा है, बट मैं आपकी क्लास जरूर ले रहा हूँ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है, रिसेंटली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आपकी पार्लियामेंट बिल्डिंग को इनॉग्रेट किया गया था, तो आपको बताना है इसको डिजाइन किसके द्वारा किया था। कौन बताएगा इसका आंसर? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट है। आपको एक चीज मैं बताऊँ, आपको पता होगा ये कौन से प्रोजेक्ट के अंदर आया था, ये आया था आपका सेंट्रल विस्टा के अंदर, ठीक है। सबको पता होगा सेंट्रल विस्टा के अंदर आया था, ठीक है। अच्छा, एडमिट कार्ड आ गया है क्या? ठीक है, बहुत सारे लोगों का नहीं आया है, वो टेंशन ले रहे थे, ठीक है। तो आपको अगर पूछें कि आपका ये जो पार्लियामेंट है वो किसके किसके द्वारा बनाया गया है, तो ये बनाया गया आपके बिमल पटेल साहब के द्वारा, ठीक है। और बेसिकली ये कौन से प्रोजेक्ट के अंदर आता है, ये आता है आपका सेंट्रल विस्टा के अंदर। आपको एक चीज और मैं बताऊँ, आपको पता होगा सेंगोल यहाँ पे रखी गई थी, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके जीएस में कि सेंगोल कौन से एम्पायर से रिलेटेड है। चलो ऑप्शन देता हूँ, चेरा, चोला, शाक्य या फिर पल्लवास। थोड़ा सा हिस्ट्री मेरी रिवाइज हो गई ऐसा लग रहा है, ठीक है। बताओ।
बताओ, ऐसा क्वेश्चन अगर आ गया तो वहाँ क्या करोगे? सीधे लगा देना चोला एम्पायर से रिलेटेड है, ठीक है? तो बस ये आपको छोटी छोटी चीज़ है जो आपको दूसरों से यहाँ पे अलग बनाती है। और अगर मैं बात करूँ सेंगोल का क्यों यहाँ पे किया जाता है, यहाँ पे आपका ट्रांसफ़र ऑफ़ पावर यहाँ पे ये दर्शाता है, ठीक है? बस इतना सा आपको ये बात पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर मैं आपके CDS पर्सपेक्टिव से बात करूँ तो ये क्वेश्चन इनके बिना यहाँ पे CDS का पेपर ही नहीं बनता, ठीक है? अब तीन साल के अगर पेपर में देखोगे तो दो से तीन बार आपका पेपर में आपको क्वेश्चन मिलेगा related to the GC Murmu के लिए, ठीक है? तो बेसिकली ये कुछ भी करते हैं तो उनका यहाँ पे क्वेश्चन ज़रूर बनता है, क्या पता इस बार आपसे आईबी में भी पूछ लें, ठीक है? तो बेसिकली जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, जिसने अभी हाल ही में बेलीज को मलेरिया फ्री किया था, याद है ना अब भी हमने पढ़ा था, ठीक है? तो आपके जो एक्सटर्नल ऑडिटर हैं वो कौन बने हैं, ठीक है? तीन साल के लिए कौन है? आर वेंकटरमन, राजीव कुमार, राजीव गौबा, जीसी मुर्मू जी। बताओ कौन बने, कौन बने हैं? <clears throat> ये बने हमारे जीसी मुर्मू साहब, ठीक है? तो बेसिकली अगर ये कुछ भी यहाँ पे बड़ी पोजीशन पे आते हैं तो इनका क्वेश्चन कंफर्म आता है आपके यूपीएससी में तो आता है। अब आईबी का हम लोग देखेंगे कि आता है या नहीं, वो आप लोग मुझे बताओगे, ठीक है? चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। और डेफिनेटली ये क्या है, ये आपके कैग है, ठीक है, computer and auditor general of India. आगे बढ़ते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन भी इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2024 की आपकी जी सेवन समिट कहाँ पर होगी? इंडिया, कनाडा, इटली, ऑस्ट्रेलिया। कौन बताएगा इसका आंसर? 2024 की आपकी जी सेवन की समिट, ठीक है। पहले तो मैं आपको ये लिख देता हूँ कि जी सेवन कंट्रीज़ में कौन कौन यहाँ पे शामिल है। पहला तो है आपका कनाडा, सेकंड है आपका फ्रांस, हमारा प्यारा देश, ठीक है, हमारा फ्रेंड ही समझ लो आप, जर्मनी, ठीक है, और आपका इटली, इटली से तो प्यार है, ठीक है, <laughs> ठीक है, और आपका जापान, ठीक है, और कौन सा आया, सिक्स्थ आपका यूएसए और सेवेंथ आपका यूरोपियन यूनियन है ना, हाँ ठीक है। <clears throat> कहाँ पे होगी आपकी G twenty twenty four G summit, G seven summit कहाँ पे होगी? <clears throat> ये होगी आपकी इटली में, ठीक है। मोदी जी को बुलाएँगे या नहीं बुलाएँगे वो मुझे नहीं पता, ठीक है, बट हाँ एज अ ऑब्जर्वर आपको बुलाया जा सकता है, वो हम यहाँ पे पता कर लेंगे, ठीक है। 2023 की कहाँ पे होगी ये बताओ मुझे, 2023 की कहाँ पे हुई थी आपको बताना है। इनमें से ऑप्शन दे दिया मैंने आपको, ये पाँच ऑप्शन दिए हैं, ठीक है, पाँच ऑप्शन में से आप एक आंसर बताओ कि 2023 की कहाँ पे हुई थी, ठीक है। ये हुई थी आपकी जापान में।
ठीक है, बाकी इटली के बारे में आपको पता है, जो आपका बी आर आई है, इसको यहाँ पे विड्रॉल कर लिया था इटली ने। बस इससे ज़्यादा मैं आपको नहीं बता सकता, बाकी आपको सारी चीज़ें रील्स वगैरह बता देगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थर्टी सिक्स क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए कि जो विंग्स इंडिया 2024 है, वो कहाँ पे होस्ट किया जाएगा। बेंगलुरु, न्यू दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद। जल्दी से आंसर बताइए, इजी क्वेश्चन है और आपके एग्ज़ाम में भी पूछा जा सकता है। थोड़े से क्वेश्चन और बचे हैं, चौदह क्वेश्चंस, फिर बस खत्म कहानी। चलो। अच्छा ये वही सिटी है, पहले तो मैं आपको ये वही सिटी बता देता हूँ, जहाँ पर आपका इंडिया का first solar roof cycling track बना है। ठीक है? क्या ये वही सिटी है जहाँ पे कॉफ़ी कॉन्फ्रेंस हुई थी? देखते हो आप पकड़ पाते हो या नहीं। <laughs> कॉफ़ी कॉन्फ्रेंस हुई थी क्या यहाँ पे? नहीं यार, कॉफ़ी कॉन्फ्रेंस यहाँ पे नहीं हुई थी। कहाँ पे हुई थी तो कॉफ़ी कॉन्फ्रेंस आप मुझे बताओगे। सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक यहीं यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है? और अगर मैं बात करूँ ई प्रिक्स ई प्रिक्स 2024 ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी आपकी, सॉरी, ये हो गया आपकी हैदराबाद में, ठीक है? और अगर मैं आपसे बात करूँ इस बार का जो मोटो जीपी का जो इवेंट था, वो हुआ था आपका ग्रेटर नोएडा में। और ये क्वेश्चन लिख के ले लो, ये आपसे पूछा जाएगा, ठीक है? ये मेरी गारंटी, कोई ना कोई सेट में आएगा, ठीक है? और कॉफी कॉन्फ्रेंस केरला में नहीं हुई थी, वो हुई थी बेंगलुरु में, ठीक है? बहुत सारे कुछ कुछ अच्छा सब सही बता रहे थे, बेंगलोर ही बता रहे, ओके, ठीक है। तो सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक आपकी हैदराबाद में आएगी और ई प्रिक्स आपकी हैदराबाद में और मोटो जीपी आपकी ग्रेटर नोएडा में, ठीक है। तो please make sure to remember all this points related to the Hyderabad, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, चलो थोड़ा है ना बुक पे भी बढ़ जाते हैं यार, बहुत हो गया चीजें, क्योंकि एक बुक वाला क्वेश्चन, दो बुक वाले क्वेश्चंस तो आपसे पूछे जाएँगे। और ये जो हमारे साहब हैं ये बहुत बुक लिखते भी हैं और इनके क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं। तो आपसे पूछा गया था गोल्डन ईयर बुक्स किसके द्वारा लिखी गई है? अनीता देसाई, कीर्ति शर्मा, रस्किन बॉन्ड या फिर अनुराधा रॉय, ठीक है। जेम्स बॉन्ड के छोटे भाई जिनका नाम है रस्किन बॉन्ड, ठीक है। मुझे नहीं पता जेम्स बॉन्ड के भाई हैं, बट आप ये नाम याद रख सकते हो, रस्किन बॉन्ड, ठीक है, जिनने गोल्डन ईयर्स यहाँ पे बुक लिखी है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं, आपको एक बुक याद रखना है, भारत मैटर्स। मैंने आपको कल Telegram पे भी एक क्वेश्चन भेजा था रिलेटेड टू this कि आपका यहाँ पे नाम चेंज कर देंगे और ऑप्शन चेंज कर देंगे और नीचे लिख देंगे एस जयशंकर, तो आपको वहाँ पे पहचानना पड़ेगा भारत मैटर किसने लिखी है। तो ये लिखी है एस जयशंकर ने, ठीक है। आपको पता होगा पॉल लिंच की एक यहाँ पे बुक है जिसका नाम है क्या, प्रॉफिट सॉन्ग, नोबल है ये, और ये दिया गया है इसको बुकर प्राइज, ठीक है।
आपको एक चीज़ और पता होगा breaking the moulds breaking the moulds किसने लिखी है? ये लिखी है रघुराम राजन साहब जी ने, जो कि आपके फॉर्मर गवर्नर थे आपके आरबीआई के, है ना? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये फ़र्स्ट वुमेन चेयरपर्सन है जो कि आपकी अपॉइंट की गई है सीसीआई के द्वारा, ठीक है? पहले तो मैं आपको बता देता हूँ सीसीआई क्या है। सीसीआई एक आपकी स्टैचुरी बॉडी है। अब ये क्वेश्चन आपको देखो स्टेटमेंट में पूछा जा सकता है सीसीआई क्या है? तो आपकी एक स्टैचुरी बॉडी है। कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आती है? तो ये आती है आपकी कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंडर। इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी 2003 या 13 में, सॉरी 2003 में हुई थी, हाँ तीन में हुई थी। और अगर मैं आपसे बात करूँ ये फ़र्स्ट वुमेन चेयरपर्सन कौन बनी है, वो बनी आपकी रवनीत कौर, ठीक है, याद रखोगे। अच्छा चलो, फ़र्स्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था सी I S F की फ़र्स्ट हेड वुमेन हेड कौन बनी, देखते हैं कौन बताएगा। सिंह साहब है वो, नाम आप मुझे बताओगे। बहुत हो गया यार, बहुत सारी चीजें रिलेट कर ली, अब आपकी बारी है। नीर नीना सिंह, वेरी गुड, सही बता रहे हो। <clears throat> ऑलमोस्ट सबने यहाँ पे आंसर किया कि सर हाँ नीना सिंह बनी थी आपकी सीआईएसएफ की फ़र्स्ट वुमेन हेड, ठीक है। तो ये नाम याद रखना, ये क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आएगा। बाकी आपका फ़र्स्ट वुमेन चेयरपर्सन जो कि सीसीआई को हेड कर रही है, जिनका नाम है रवनीत कौर जी। आगे बढ़ते हैं, थर्टी नाइन्थ वाला क्वेश्चन है, ये जो आपकी आईएनएस है इसको 36 सालों बाद आपको डीकमीशन दिखाई दिया जाएगा, ठीक है। और ये आपकी फ़र्स्ट इंडिजीनियस आपकी शिप थी, मतलब भारत ने खुद से बनाई थी। और अब देखो आपको कितना दुख हो रहा होगा कि इसको हम डीकमीशन कर रहे हैं 36 सालों की सर्विस देने के बाद, ठीक है। तो काफी एक इमोशनल मूवमेंट भी होता होगा जो इस यहाँ पे शिप्स वगैरह पे जाते होंगे, ठीक है, जो हमारे ऑफिसर्स वगैरह हैं, काफी उन्हें दुख भी होता होगा, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बात करूँ, ये आपकी oldest and largest tank ship थी, ठीक है, सबसे पुरानी आपकी, और इसको इंडिजीनियसली डेवलप किया था, तो आपको याद रखना इसका नाम है आईएनएस मगर। और अगर मैं आपसे बात करूँ एक और यहाँ पे जिसको डीकमीशन किया है जिसका नाम है आईसीजीएस संग्राम, ठीक है, इंडियन कोस्ट गार्ड की शिप है, उसको भी अभी हाल ही में डीकमीशन किया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इंडिया की first under sea twin tunnels आपकी कहाँ पे बन रही है? मुंबई, कोलकाता, चेन्नई या फिर पुणे, ठीक है। और ये इंडिया की first under sea twin tunnels है, ठीक है। मतलब जैसे जो ट्विंस बच्चे होते हैं वैसे ही आपकी ट्विंस टनल्स भी हमें देखने को मिल गई है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बात करूँ, आपको पता है कि मुंबई में अभी मोदी जी ने एक लॉन्च किया है जिसका नाम है अटल सेतु ब्रिज, ठीक है। मुंबई में की तो बात क्या ही करूँ, वन फोर्टी फ़र्स्ट ओआईसी की मीटिंग मुंबई में हुई थी, ग्लोबल मैरीटाइम आपकी मुंबई में हुई थी, ठीक है।
जो कोलकाता कर रहे हैं वो बिल्कुल गलत कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये कोलकाता से नहीं, कोलकाता में नहीं आएगी, ये आएगी आपकी मुंबई में। मैंने अंडर what underground metro की बात नहीं करी है, ठीक है। अंडरग्राउंड मेट्रो डेफिनेटली आपकी कोलकाता में आ रही है, बट आपकी जो under, first under sea twin tunnels आ रही है वो आपकी मुंबई में आ रही है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं, यहाँ का एक स्टेशन है जिसका नाम है बाइकुला रेलवे स्टेशन, ठीक है, तो वो भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, ठीक है। चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे आपका वर्ल्ड हंगर इंडेक्स आपका इंपॉर्टेंट है, वैसे ही आपका क्या है जिसकी रैंक है 111, वैसे ही आपका एक है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, ठीक है। ये आपका किसके द्वारा दिया जाता है? ये दिया जाता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा। तो आपको बताना है भारत की इसमें रैंक क्या रही, ठीक है। काफी ज्यादा यहाँ पे पिछड़ गया है हमारा भारत, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे ऑब्जेक्शंस भी उठाए गए थे। 2022 में हमारी रैंक थी 150, ठीक है। ये डेफिनेटली ये इसलिए दिया जाता है कि हमारे भारत में जो रिपोर्टर्स हैं उनको कितना ज्यादा फ्रीडम है, ठीक है। ये आपका इंडेक्स इसलिए यहाँ पे जारी किया जाता है। और 2023 में हमारी रैंक पिछड़ के आ गई 161, काफी ज्यादा यहाँ पे एक डिफरेंस देखने को मिला। अराउंड यहाँ पे 11 रैंकिंग हमें ऊपर यहाँ पे चढ़ा दिया गया, मतलब हमारी वर्स्ट कर देने की कोशिश की गई, ठीक है। तो 161 यहाँ पे रैंक यहाँ पे भारत की कर दी है। और अगर मैं आपसे बात करूं टॉप किसने किया, तो टॉप किया नॉर्वे ने, ठीक है। प्लीज आप इसको याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो 50 में से मैं 40 क्वेश्चंस तो ऐसे कराता हूं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो आपके लिए, ठीक है, और ये उसमें से एक है, है ना। आगे बढ़ते हैं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है, इंडिया का जो आपका यूएन पीस कीपर्स अवार्ड होता है जिसका नाम है यूएन डैग हैमरस्कजोल्ड मेडल, ठीक है। बेसिकली ये किसको दिया जाता है, जो यूएन पीस कीपर्स होते हैं उनको ये अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। तो अगर आपसे पूछ लें डैग हैमरस्कजोल्ड मेडल्स किसको दिया जाता है, तो ये दिया जाता है यूएन पीस कीपर्स को, ठीक है। और इस बार भारत में किसकी कितने लोगों को दिया, ये दिया गया 3 लोगों को। कौन कौन थे वो? ए फर्स्ट थे आपके शिशुपाल सिंह, ठीक है, और सेकंड थे आपके शवलाना राम, शवलाना राम ही थे, ठीक है, और थर्ड थे आपके शेबर ताहिर अली, ठीक है। तो इन तीनों को यहाँ पे हैमरस्कजोल्ड मेडल दिया गया, बट ये खुद लेने नहीं जा पाए, तो इनके प्रेजेंस, इनके एब्सेंस में यहाँ पे रुचिका कमरोज जो कि हमारी यूएन की आपकी रिप्रेजेंटेटिव हेड है, उनको यहाँ पे रुचिका कमरोज जी को यह मेडल दिया गया, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं seventy fifth international day of international UN peace keepers day अब भी सेलिब्रेट किया गया था भारत में भी, ठीक है। तो ये बात भी आपको पता होना चाहिए कि सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी यहाँ पे बनाई गई थी। बाकी आपको ये तीनों नाम याद रखना है और यूएन डैग्स हैमरस्कजोल्ड मेडल भी याद रखना है कि ये यूएन पीस कीपर्स को दिया जाता है, ठीक है।
Love from Arunachal, okay, love from Indore, ये क्या चलता रहता है यार, लव लव इंदौर, ठीक है। <clears throat> सॉरी यार, थोड़ा सा गला यहाँ पे बैठ चुका है। <clears throat> चलिए 43 पे चलते हैं। 43 क्वेश्चंस की हम बात करते हैं। Which of the following countries will host the Quad summit 2024? Quad summit तो बता दो यार, क्वाड में कौन कौन सी कंट्रीज है? इसमें है आपकी जापान, इंडिया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया और एक है आपकी यूएसए, ठीक है। ये चारों कंट्रीज हैं आपकी क्वाड की। <clears throat> आप बताओ ये कहाँ पे होगी? अरे ये मत करो यार, लव फ्रॉम वेस्ट बंगाल, ये क्वेश्चन सॉल्व करो फटाफट। इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया या फिर जापान। क्वाड समिट आपकी 2024 की कहाँ पे होने वाली है? बहुत इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा गला बैठ गया तो थोड़ा सा मैनेज करिएगा, ठीक है। देखो 2024 की जो है ना वो कहाँ पे होगी? 2024 की पूछी है मैंने तो वो होगी, सब अलग-अलग क्यों बता रहे हैं, कोई ऑस्ट्रेलिया बता रहा है, कोई ठीक है यार। ये पता है कहाँ पे होगी? ये होगी इंडिया में, हमारे प्यारे भारत में, ठीक है। क्वाड समिट 2024 होगी हमारे प्यारे भारत में। और 2023 की कहाँ पे हुई थी? तो ये हुई थी आपके जापान में, ठीक है। इतना सा याद रखना है। मालाबार आपकी अलग हुई थी, मालाबार एक्सरसाइज आपकी ऑस्ट्रेलिया होस्ट करेगा, ठीक है। मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ, दो मिनट रुकिएगा। कमेंट में लव फ्रॉम पाकिस्तान ही चल रहा है। <laughs> भारत, भारत वाले इतने शानदार हैं। <laughs> साउथ सुडान से भी लोग उन देखने आए हैं, ठीक है। चलो थोड़ा सा स्टार्ट करते हैं वापस से। चलो ये क्वेश्चन आपके CAPF में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, क्या पता आपसे यहाँ भी पूछा जा सकता है, ठीक है। आपको बताना है कि जो अभी हाल ही में हमारा जो इंडिया का आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुपर कंप्यूटर है, जिस, जिसकी रैंक आपकी 75 थी, वो उसका कंप्यूटर का नाम क्या है, ठीक है। ऐरावत, परम सिद्धि, मिहिर या फिर प्रत्यूष, जल्दी से बताइए।
ठीक है, ये कौन सा है? ये है आपका एरावत, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं, ये आपका एक सुपर कंप्यूटर है जो कि आपकी एक जर्मनी में यहाँ पे कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो आपको इस कॉन्फ्रेंस के बारे में भी पता होना चाहिए। अगर आपसे एग्जाम में पूछ लें कि सुपर कंप्यूटिंग कॉन्फ्रेंस कहाँ पे हुई थी, तो ये हुई थी आपके जर्मनी में, ठीक है। प्लीज आप इसको याद रखिएगा। अच्छा, जर्मनी से एक चीज मैं और बता देता हूँ, ठीक है। जर्मनी से क्या मैं बताऊं आपको, यहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, सबमिट हुई थी, वर्ल्ड हेल्थ समिट, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इस बार की वर्ल्ड हेल्थ समिट कहाँ पे हुई थी, तो ये हुई थी हमारे जर्मनी में, ठीक है, याद रखना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये नेक्स्ट क्वेश्चन तो इतना इंपॉर्टेंट है, I guess आपसे सक्षम ऑलरेडी 2021 के आईबी में पूछ, पूछा जा चुका है, ठीक है, और ये वापिस से अब भी रिसेंटली न्यूज में आया है, ठीक है। तो मुझे लगता है ये शायद वापिस से पूछा जा सकता है सक्षम के बारे में, और इस टाइप का ही कुछ क्वेश्चन बनाएंगे, इतना ज्यादा कुछ टफ नहीं बनाएंगे वो। आपको बताना है कि सक्षम वो और कुछ था, वैसा कुछ इनिशिएटिव था, बट आपको ये बताना है कि जो सक्षम आपका जो इनिशिएटिव है वो कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया है। कौन बताएगा इसका आंसर? <clears throat> देखो सब बता रहे हैं एजुकेशन। <laughs> एजुकेशन वाले कौन है यार? अच्छा लग रहा है एजुकेशन, जो एजुकेशन बता रहे हैं वो बिल्कुल ही गलत बता रहे हैं, पता नहीं क्यों बता रहे हो एजुकेशन। ये बेसिकली किया गया था आपका हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा, ठीक है, हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा आपका किया गया था। अगर मैं आपसे बात करूं, इसका मैं आपको फुल फॉर्म भी बता देता हूं, ठीक है। इसका फुल फॉर्म है स्टिमुलेटिंग, और ये क्वेश्चन अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया, ब-, सारे लोग आपका एजुकेशन लगा के आएंगे, stimulating advance knowledge for sustainable health management, ठीक है, एस ए के, ठीक है, एस एच एम, ठीक है, सक्षम, ठीक है। तो बेसिकली ये किसके द्वारा लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया है ministry of health and family welfare के द्वारा, ना कि आपका मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा। आप आईबी में जाने वाले हो और आप मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन तो अब लगाओगे क्या, ठीक है। अब आपको ministry of health and family welfare ही लगाना है। अगर आपको सक्षम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लें तो आपका ministry of health and family welfare के द्वारा लॉन्च किया था, ठीक है। चलो कमेंट में हो रहा है सर सक्षम से लगा कि हमें कोई स्टूडेंट से ही रिलेटेड होगा, वाह, इसलिए एजुकेशन लगा दिया। <laughs> पढ़ा था सर बट कंफ्यूजन था। सबका गलत। हाँ ये क्वेश्चन ट्रिकी था। सबका नहीं मतलब ट्वेंटी परसेंट लोगों ने सही भी बताया, मैंने कमेंट्स देख रहा था आप लोगों के, ठीक है? चलो, आगे बढ़ते हैं। एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, हेल्थ वाला आया है तो 75 आउट ऑफ़ 25 इनिशिएटिव, बेसिकली ये क्वेश्चन आगे है, तो ये किसके लिए यहाँ पे आया था? ये आया था मिनिस्ट्री ऑफ़ हेल्थ के द्वारा, ठीक है? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है और सक्षम भी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। बेसिकली नेक्स्ट क्वेश्चन ही होगा वो, मैंने इससे ही डाला होगा। हाँ। 75 आउट ऑफ़ 25 इनिशिएटिव आपको पता है कि मिनिस्ट्री ऑफ़ हेल्थ ने यहाँ पे लॉन्च किया है, तो ये क्यों लॉन्च किया है, ठीक है? अगर मैं आपसे बात करूँ 75 मिलियन यहाँ पे जो लोग हैं वो आपके 2025 तक, ठीक है, क्या हो जाएँगे, किसके शिकार हो जाएँगे? वो शिकार हो जाएँगे आपके हाइपरटेंशन और डायबिटीज़ के। तो ये क्वेश्चन तो आपका कंफर्म आने वाला है और एक सक्षम वाला किसी के सेट में पूछा जाएगा, ठीक है? प्लीज़ एजुकेशन मत लगाना, नहीं तो वहाँ पे फंस जाओगे, फिर मुझसे आके बोलोगे सर आपने बताया था, मैंने तो आपको हेल्थ ही बताया है, ठीक है? आगे बढ़ते हैं। फोर्टी सेवंथ आपका क्वेश्चन है, आपको बताना है कि 2026 का फीफा वर्ल्ड कप आपको पता है इसका ऑफिशियल लोगो यहाँ पे अनवील कर दिया है, तो ये कहाँ पे होगा? Argentina, USA, Mexico, USA, Brazil, Argentina, Brazil, Mexico, Argentina या फिर यूएसए, कनाडा, मैक्सिको। बताओ। बताइए बताइए। देखो एक्चुअली आपको पता होगा कि जो 2022 का आपका जो फीफा हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? वो हुआ था आपका कतर में, ठीक है? कतर में तो हुआ था, यहाँ पे जीता कौन था? यहाँ पे जीता था आपका अर्जेंटीना, ठीक है? उस दिन मैंने शायद ब्राजील बता दिया था और फिर चेंज भी कर दिया था, फ्रांस, फ्रांस को हराया था, ठीक है? एम्बाप्पे यहाँ के जो प्लेयर थे और अर्जेंटीना के कौन प्लेयर है? हमारे फेवरेट मेसी, ठीक है? और अगर हम बात करें इस बार का जो बैलन डी'ओर अवार्ड है वो किसको दिया गया है? मेसी को दिया है। और आपका फीमेल का किसको दिया है? एना बॉट बॉन मैटी को, ठीक है? एटना बॉन मैटी को। अगर मैं आपसे और इस पर डिस्कशन करूँ तो करंट चैंपियन इस बार कौन है? वो है आपके अर्जेंटीना, ठीक है? तीन यहाँ पे जीत चुकी है आपकी अर्जेंटीना, और सबसे ज़्यादा कौन जीता है अगर आपसे पूछ लें, ठीक है? मोस्ट आपके फीफा वर्ल्ड कप यहाँ पे कौन जीता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। चलो मैं ही बता देता हूँ, टाइम नहीं है। ब्राजील ने सबसे ज़्यादा यहाँ पे जीता है कितने? पाँच, ठीक है? तो ये भी आप यहाँ पे याद रखोगे। और इस बार यहाँ पे कहाँ पे हो रहा है? ये हो रहा है आपका यूएसए, मैक्सिको और कनाडा। तो ये वाला आपको पॉइंट याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, सिर्फ़ तीन क्वेश्चंस और बचे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, sixth Indian Ocean conference will be held in which of the following countries? जल्दी से आंसर बताओ, कहाँ पे होगी आपकी आईओसी की कॉन्फ्रेंस?
बताओ बताओ बताओ। इसका आंसर बताओ यार फटाफट। इसमें भी आप लोग कंफ्यूज ही हो बेसिकली कुछ लोग यहाँ पे श्रीलंका बोल रहे हैं, कुछ लोग इंडोनेशिया तक बोल रहे हैं, ठीक है? तो बेसिकली ये कहाँ पे होगी? ये वही होगी जहाँ पे आपका इस कंट्री ने नाम रखा था इस साइक्लोन का बिपरजॉय ठीक है? ये वहाँ पे होगी आपकी, ठीक है? ये कंट्री के साथ भारत आपकी एक्सरसाइज करता है बोंगो सागर, ठीक है? आपकी एक एक्सरसाइज होती है संप्रति, जो कि आपकी उमरोई में हुई थी, ठीक है? ये वही कंट्री है जहाँ की आपकी साइमा वाजेद, जिनको रीजनल हेड बनाया गया था, ठीक है? कौन सी कंट्री है वो? अभी भी श्रीलंका बोल रहे हो क्या? ठीक है तो वो कंट्री है आपकी बांग्लादेश, ठीक है? याद रखोगे आप Sampriti exercise Saima Wazed, Bongo Sagar, cyclone Biparjoy, और आपकी एक चीज़ और एड ऑन कर लेना, सिक्स्थ इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस जो कि आपकी होगी, कहाँ पे? वो होगी आपकी बांग्लादेश में। एक पॉइंट और मैं बता देता हूँ, अगरतला अखौरा प्रोजेक्ट, ये कहाँ पे होगा? ये भी होगा आपका ज्वाइन करेगा आपका बांग्लादेश और आपका इंडिया को, ठीक है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका ये क्वेश्चन है और ये आपसे हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, ठीक है? लिख के ले लो, मैं गारंटी ले रहा हूँ, ठीक है? मैंने आपको बताया था फोर्टी नाइन क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो, पद्म विभूषण में आपका पद्म विभूषण इस बार जो 2023 के रिलीज़ हुए थे, ठीक है? तो बेसिकली वो छह लोगों को मिले थे, ठीक है? इसमें तीन थे आपके मरणोपरांत, मतलब आप ये समझना, मतलब ये तीन थे आपका मरणोपरांत और तीन थे आपके ये लोग जो ज़िंदा हैं अभी, ठीक है? मतलब लिविंग है है ना? तो आपके जो तीन थे मरणोपरांत, उनका आपको नाम यहाँ पे याद होना चाहिए। पहले हैं आपके कौन? बालकृष्ण दोषी। मैं लिख रहा हूँ नाम बालकृष्ण दोषी। दूसरे आपके दूसरे आपके दिलीप महालनोबिस, ठीक है? थर्ड है आपके मुलायम सिंह। मैं इनकी यहाँ पे वो भी लिख देता हूँ, बालकृष्ण दोषी आर्किटेक्चर थे और हाँ इनका उसी टाइम में आगे ही देहांत हुआ था, कुछ समय पहले ही देहांत हुआ था। दिलीप महालनोबिस ये आपके मेडिसिन की फ़ील्ड में थे। मुलायम सिंह आपको पता है पब्लिक अफेयर्स, अगर आप यूपी से हो तो डेफिनेटली आपको पता होगा मुलायम सिंह कौन है, ठीक है। अगर मैं लिविंग पर्सनैलिटी की बात करूँ तो इसमें आपके किसको मिला था? ये मिला था आपका जाकिर हुसैन, ठीक है, जाकिर हुसैन को मिला था। और अगर मैं आपसे बात करूँ, एक मिला था एस एम कृष्णा को और एक मिला था आपका श्रीनिवास श्रीनिवास <clears throat> Vardhaman को, ठीक है। और ये आपके साइंस की फ़ील्ड से हैं, हाँ ये तबला से है, तबला बजाते हैं, ठीक है? तो ये आपके तीन और ये आपके तीन, ये आपको छह की छह नाम याद होना चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में पूछा जाने वाला है, ठीक है? ठीक है? चलो आगे बढ़े, लास्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन आपकी एक बुक है जो कि अभी हाल ही में लॉन्च की गई है और इस टाइप की जो छोटी बुक्स होती हैं उनसे आपका आईबी के क्वेश्चंस तो ज़रूर पूछे जा रहे हैं, ठीक है? मैंने आपका प्रीवियस पूरी स्टडी करी, इस बुक का नाम है रिफ्लेक्शन, ठीक है? तो ये रिफ्लेक्शन आपसे बुक डायरेक्ट पूछ ली जाएगी कि किसने लिखी है। जय सिद्धू, मोंटेक सिंह आहलूवालिया, अरविंद सुब्रमण्यम, नारायण वगूल, बताओ आंसर। किसने लिखी है? तो ये लिखी है वगूल साहब ने। अरविंद सुब्रमण्यम ने नहीं लिखी, जो सी बता रहे हैं, ठीक है? तो प्लीज़ आप इसको याद रखिएगा, है ना? नारायण वगूल साहब हैं जिनने रिफ्लेक्शन बुक लिखी है और भारत मैटर लिखी है एस जयशंकर जी ने, वो सब मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है? यार ये काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे कमेंट किया था शिवानी शर्मा ने कि भाई hats off to you sir for providing the ocean of knowledge, ठीक है? काफ़ी अच्छा कमेंट था, काफ़ी अच्छा लगा मुझे, तो मैंने इसको लगा दिया। आप लोग भी कमेंट कर सकते हैं अगर आपको ये नॉलेज काफ़ी अच्छा लग रहा हो तो, ठीक है? तो बेसिकली हमारे 50 क्वेश्चंस पूरे होते हैं। एक बार मैं आपको बता देता हूँ डिवीज़न आपको कैसे करना है 100 क्वेश्चंस का, ठीक है? 100 क्वेश्चंस है आपके, बिल्कुल सही बात है, ठीक है? और आपके पास सिर्फ़ 60 मिनट है, ठीक है? 60 मिनट है, 20 क्वेश्चन आपके मैथ्स के हैं, ठीक है? 20 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के हैं, ठीक है? 20 क्वेश्चन आपके इंग्लिश के हैं और जीएस के आपके 20 क्वेश्चंस हैं और आपके करंट जो आपका फेवरेट हो चुका होगा उसके आपके 20 क्वेश्चन है, ठीक है? तो बेसिकली अगर मैं आपसे बात करूँ जो आपके CDS वगैरह जो होंगे तो उनको थोड़ा सा मैथ्स में इश्यू होगा, टाइम कंज्यूमिंग होता होगा, बट आपको यहाँ पे आपका 25 मिनट्स तो आपको देना पड़ेंगे, ठीक है? 25 मिनट्स यहाँ पे कैसे भी देना पड़ेंगे। अगर हम बात करें आपका जीएस, इंग्लिश और आपका इनका, तो आप यहाँ पे आपके 20 मिनट 20 क्वेश्चंस को आप 10 से 15 मिनट आप यहाँ पे दे सकते हो, ठीक है? बाकी आपको जीएस और इनके लिए आपको 10-10 मिनट यहाँ पे देना पड़ेंगे, ठीक है? बाकी जो रिमेनिंग टाइम बचता है आप इंग्लिश में यहाँ पे दे दो, जीएस में दे दो, फिर जो आपको कंफर्टेबल लगता है वो आप यहाँ पे दे सकते हो, ठीक है? बाकी स्ट्रेटेजी खुद की होती है, आप कितना रिलेवेंट यहाँ पे चीजें कर रहे हो वो यहाँ पे आपका मैटर करता है, ठीक है? तो बेसिकली यहीं तक था हम लोगों का सफर। कल भी आपके लिए एक सीरीज रखूँगा, डेफिनेटली रखूँगा।
चाहे मेरा गला दुख जाए, कुछ भी हो जाए, बट हाँ मैंने वादा किया है तो उसको मैं पूरा करूँगा, ठीक है। सो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। प्लीज प्लीज चैनल को थोड़ा सा सब्सक्राइब कर दो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, और एनोटेशन की PDF अब भी आपको Telegram चैनल पे मैं शेयर करता हूँ। सो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। आर्मी डे की आपको और आपके फैमिली को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ एंड हैप्पी मकर संक्रांति, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।